हेलो welcome. जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं COVID-19, उस क्रम में इस पर्टिकुलर सेशन में देखा जाएगा आगे का जो एरिया है जो हम डिस्कस कर रहे हैं कि क्या डायग्नोस्टिक इन्वेस्टिगेशन है, मैनेजमेंट है, क्या प्रिवेंशन की स्ट्रेटजीज़ हैं, डॉफिंग और डोनिंग के बारे में, इन सभी चीज़ों के बारे में इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर हम अध्ययन करेंगे। इसके पूर्व का जो सेशन था, मॉड्यूल्स था, जिसमें हमने देखा था COVID-19 क्या है, टाइमलाइन हमने देखा था कि कहाँ से डेवलपमेंट हुआ और अब तक का स्टेटस क्या है। हमने ये भी ऑब्जर्व किया था कि कोरोना वायरस और कोरोना वायरस के टाइप्स क्या हैं, उसके जीनोम के बारे में हमने देखा था, मैनिफेस्टेशन भी हमने ऑब्जर्व करे थे उस सेशन के अंदर, और पैथोफिजियोलॉजी हमने देखा था कि कैसे एग्जैक्टली ये घटना घटित होती है और इंडिविजुअल के अंदर क्यों क्या कुछ मैनिफेस्टेशन आते हैं और वह क्यों आते हैं। तो ये सब चीज़ें हमने उस सेशन के अंदर देखी थी। तो अभी हम देखते हैं COVID-19। तो जैसे बच्चों आपको मालूम है COVID-19 मैंने बोला कि यह एक पेंडेमिक है, वैश्विक महामारी है और ये एक वायरल डिजीज़ है। इसका मतलब ये वायरस जनित रोग है। यह एक कम्युनिकेबल डिजीज़ है, जिसे आप जानते हैं ये डिजीज़ एक इंडिविजुअल से दूसरे इंडिविजुअल में इजीली ट्रांसमिट हो जाती है और हम जानते हैं ये हाईली इन्फेक्शियस डिजीज़ है और बहुत ज़्यादा कंटेजियस डिजीज़ है जो हम जानते हैं ये बीमारी करती है। और इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनिज्म कौन सा है, तो हम पढ़ चुके हैं कि जो रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनिज्म है उसका नाम है SARS CoV two, severe acute respiratory syndrome corona virus two. ये जो वायरस है वह पेशेंट के अंदर इस पर्टिकुलर इन्फेक्शन को लीड करता है। तो COVID-19 का मतलब यही है कि कम्युनिकेबल डिजीज़ है जो कॉज होती है एक पर्टिकुलर वायरस से और उस वायरस का नाम है सार्स कोव टू। और ये जो सार्स कोव टू है, अगर वह किसी इंडिविजुअल के अंदर इन्फेक्शन को लीड करेगा तो आप उसी इन्फेक्शन को क्या बोलेंगे, COVID-19 बोलेंगे। प्रीडोमिनेंट जो इवेंट होती है वो लंग्स में होती है और लंग्स के अलावा भी आप देखते हो एक्स्ट्रा लंग्स इन्वॉल्वमेंट होगा पेशेंट के अंदर और बहुत सारे इश्यूज अराइज हो सकते हैं इंडिविजुअल में। जो भी है इसका डिस्कशन हमने किया था। हम आगे ऑब्जर्व करते हैं एपिडेमियोलॉजी के बारे में, एक बार फिर से हाईलाइट कर लेते हैं। तो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म सार्स कोव टू है। सोर्स ऑफ इन्फेक्शन वह सभी व्यक्ति हो सकते हैं जिनको COVID-19 है। इसका इंक्यूबेशन पीरियड अगर हम देखते हैं तो दो से चौदह दिन होता है। जो मीडियम इंक्यूबेशन पीरियड है वह पाँच पॉइंट और पाँच के आसपास आप बोल सकते हैं। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, ये बीमारी एक इंडिविजुअल से दूसरे इंडिविजुअल में कैसे ट्रांसमिट होती है, तो हमने पहले भी सुन चुका है कि ड्रॉपलेट ट्रांसमिशन हो है वह सबसे कॉमन रूट है। ड्रॉपलेट के अलावा देखें तो कॉन्टेक्ट और फॉमिट से भी ये बीमारी है वह ट्रांसमिट हो सकती है। सभी एज ग्रुप है वह ससेप्टिबल है इस बीमारी के लिए और इसके अंदर ओवरऑल फैटिलिटी है वह एक से तीन आप देख सकते हैं प्रतिशत ऑब्जर्व करी गई है अलग-अलग एरिया में अलग-अलग जगह पे।
अगर आप देखें अभी के डेट में जब ये क्लास रिकॉर्ड हो रही है कि कितने कुछ पेशेंट्स हैं जिनको, कितने कुछ इंडिविजुअल है जिनको COVID-19 हो चुका है, तो लगभग यहाँ पे आज का स्टेटस के हिसाब से अगर आप ऑब्जर्व करें तो जो एक्टिव केस है इंडिया के अंदर वह 3000 के आसपास है। इसी प्रकार जो पेशेंट, जो इंडिविजुअल जिनको कोविड हो चुका था, जो अभी डिस्चार्ज हो गए हैं, लगभग चार करोड़ इकतालीस लाख छप्पन हज़ार छः सौ इक्यावन, मतलब चार करोड़ साढ़े चार करोड़ के आसपास जो पेशेंट हैं वह ऑलरेडी ट्रीटेड हैं, मतलब ट्रीटमेंट उनको हो गया। डेथ अगर आप देखें तो पाँच लाख तीस हज़ार के आसपास इंडिया के अंदर डेथ हुई है। तो ये इतना ग्रेव है कि इसने इतनी सारी मॉर्टेलिटी लीड करी है। मे बी ये स्टेटिक्स हैं, आपको ध्यान में होने चाहिए कि लगभग पाँच लाख साढ़े पाँच लाख के आसपास जो लोग हैं वह डेथ को प्राप्त करे हैं, लगभग साढ़े चार करोड़ के आसपास जो इंडिविजुअल हैं वह अफेक्ट हुए हैं। और वैक्सीनेशन ड्राइव की बात करें कि कितनी डोज है वह रेंडर हो गई है इंडिया के अंदर, तो लगभग 220 करोड़ डोज इंडिया के अंदर लगा जा चुकी हैं। तो इतना वैक्सीनेशन इस, इस लेवल तक हुआ है कि लगभग अगर ऑन एन एवरेज देखें तो इंडिया के अंदर ल-, जो इंडिविजुअल हैं उनको में सबको सिंगल डोज तो मिल ही गया, इसके अलावा भी अगर आप देखें तो डबल डोज और बूस्टर डोज तक का बात हो चुका है। तो ये स्टेटिक्स हैं जो आपको ध्यान में रखना है COVID-19 के बारे में। अभी हम देखेंगे साहब डायग्नोस्टिक इन्वेस्टिगेशन क्या किए जाते हैं किसी इंडिविजुअल को जिसको COVID-19 है। तो जैसे डायग्नोस्टिक इन्वेस्टिगेशन की हम बात करते हैं तो आपको ध्यान में होना चाहिए कि डायग्नोस्टिक इन्वेस्टिगेशन क्यों करते हैं। तो कोई भी डिजीज़ में डायग्नोस्टिक इन्वेस्टिगेशन इसलिए किया जाता है ताकि हमको उस बीमारी का कारण मालूम पड़े, उस व्यक्ति का जो कंडीशन है उसके बारे में मालूम पड़े कि उसकी जो कंडीशन है वह कितनी ग्रेव है, और कोई भी कॉम्प्लिकेशन उस व्यक्ति के अंदर उस बीमारी का वजह से हुई है तो उसको हम आइडेंटिफाई कर पाएँ। तो उन तीनों चीज़ों को आइडेंटिफाई करने के लिए हम क्या करते हैं, कोई भी व्यक्ति के अंदर इन्वेस्टिगेशन करते हैं। तो जैसे आप लेते हैं साहब इंडिविजुअल के अंदर history taking and physical examination. अगर मैं कहूँ तो हिस्ट्री जब हम लेते हैं तो हम यहाँ पे कम्युनिटी के पर्सपेक्टिव से देखें तो हम जिस व्यक्ति का हिस्ट्री ले रहे हैं वह व्यक्ति हो सकता है या तो वह सस्पेक्ट केस हो सकता है, या वह व्यक्ति हो सकता है प्रोबेबल केस, या वह व्यक्ति हो सकता है कंफर्म केस। तो वह कोई भी इंडिविजुअल हो सकता है जिसके अंदर कुछ ऐसे मैनिफेस्टेशन आ रहे हैं जिनको देख के हम ऐसा सोच रहे हैं कि इस व्यक्ति को COVID-19 हो सकता है। मे बी वह सस्पिशियस हो सकता है, मे बी वह पॉजिटिव हो सकता है। तो हम देखते हैं कि क्या हिस्ट्री के अंदर हम व्यक्ति के अंदर मैनिफेस्टेशन ऑब्जर्व करेंगे। जब आप हिस्ट्री लेते हैं कोई भी इंडिविजुअल के अंदर, तो हिस्ट्री में आपके लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न यही है कि साहब उस व्यक्ति के अंदर कैसे सिम्टम्स आ रहे हैं, क्या साइन सिम्टम्स आ रहे हैं, क्योंकि पेशेंट के अंदर अक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के साइन सिम्टम्स आ सकते हैं, इंडिविजुअल के अंदर अगर हम देखें तो यूआरटीआई होगा, फीवर होगा साहब पेशेंट के अंदर। आप देखेंगे इंडिविजुअल को खांसी हो सकती है, पेशेंट को शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो सकता है, इंडिविजुअल के अंदर जीआई डिस्टर्बेंस हो सकता है। और पेशेंट के अंदर जीआई डिस्टर्बेंस के अलावा अगर हम देखें तो उस इंडिविजुअल के अंदर आप ऑब्जर्व कर सकते हैं जैसे लॉस ऑफ स्मेल है, पेशेंट के अंदर जेस्टेशनरी लॉस है, उन चीज़ों को हम देख सकते हैं। तो जैसे ही हम ऐसे मैनिफेस्टेशन को देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हो ना हो इस इंडिविजुअल को कोविड हो सकता है। इसी प्रकार अगर आप देखें तो पेशेंट के अंदर हमें टेकीकार्डिया मिल सकता है, इंडिविजुअल के अंदर टेकीपनिया मिलेगा, मतलब वह व्यक्ति है उसका जो श्वास का गति है वह बढ़ा हुआ हो सकता है। पेशेंट के अंदर देखा जाएगा तो सैचुरेशन है वह फॉल हो सकता है, इंडिविजुअल के अंदर ब्लड प्रेशर है वह कम भी हो सकता है और डिपेंड करता है कि उसके अंदर कोई कॉज है या नहीं है। तो ऐसे मैनिफेस्टेशन जब हम देखते हैं किसी इंडिविजुअल के अंदर तो हम समझते हैं कि ये जो इंडिविजुअल है उसको COVID-19 हो सकता है। तो ऐसा हम उसका हिस्ट्री के अंदर और उसके अंदर फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं तब इन चीज़ों को देखते हैं। हमारे लिए महत्वपूर्ण बिंदु है कि उसको फीवर है साहब, फीवर इन्फेक्शन को सजेस्ट करता है। रेस्पिरेटरी इन्वॉल्वमेंट बताता है कि इन्वॉल्वमेंट है किसका साहब, फेफड़े का। इसी प्रकार ये कंपनसेशन जो हो रहा है वो बता रहा है ग्रेवनेस ऑफ डिजीज़ को कि हार्ट रेट कितनी बढ़ी हुई है, ब्लड प्रेशर कितना ड्रॉप हुआ है, पेशेंट के अंदर श्वास की गति कितनी है, क्या ये श्वास है उसकी जो गति है वह चौबीस से ज़्यादा है, तीस से ज़्यादा है, तो ये ग्रेवनेस को सजेस्ट करता है। सैचुरेशन कितना फॉल हो रहा है, क्या वह 94 से कम है, क्या वह 90 से कम है, तो ये भी बताता है उस डिजीज़ के ग्रेवनेस को। तो सिंपल सा बात है, proper history and proper physical examination हमें हेल्प करता है उस कंडीशन को समझने में, तथा ये भी सस्पिशियस करने में हमको ये मदद करता है कि हो ना हो इस व्यक्ति को क्या हो सकता है, COVID-19 हो सकता है। अब उसी चीज़ को आप कंफर्म करना चाह रहे हैं तो आप आगे के इन्वेस्टिगेशन कराते हैं। तो ये जो व्यक्ति हमारे पास आया है वह व्यक्ति सस्पेक्ट भी हो सकता है, वह व्यक्ति प्रोबेबल केस भी हो सकता है और वह व्यक्ति वह भी हो सकता है जिसको COVID-19 है। तो पहले हम देख लेते हैं, क्योंकि बहुत बार आपको ये भी पूछता है कि सस्पेक्ट केस किसको बोलेंगे। सस्पेक्ट केस का बच्चों मतलब यही है कि कोई भी इंडिविजुअल है जिसके अंदर कुछ प्रेजेंटेशन आ रहे हैं, जैसे फीवर आ रहा है, और फीवर के अलावा अगर आप देखें तो उसके अंदर कोई भी साइन रेस्पिरेटरी सिम्टम्स आ रहा है। जैसे मैं कहूँ कि हाइपोथेटिकली कि एक इंडिविजुअल है उसको फीवर आ रहा है और फीवर के अलावा हम देख रहे हैं तो उस व्यक्ति के अंदर रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस का कोई भी एक फाइंडिंग आ रहा है, मे बी उसको खांसी आ रहा है, मे बी उसको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, तो ये हमारा केस सस्पेक्ट है। फीवर और ऐसे साइन सिम्टम्स के साथ आता है व्यक्ति, और वह व्यक्ति का जब आप हिस्ट्री लेते हो तो वह व्यक्ति ये बताता है कि वह व्यक्ति उस एरिया से आ रहा है जहाँ पे ऑलरेडी कोविड के केसेस थे।
जैसे मैं समझा रहा हूँ कि एक पेशेंट है जो जो फीवर और रेस्पिरेटरी सिम्टम्स के साथ हमारे पास आया, हमने उसको पूछा और उसने बताया कि भाई वह व्यक्ति उस जगह से आया है जहाँ पे कोविड है, वह स्प्रेड था, वह एरिया भी हो सकता है, रीजन भी हो सकता है, कंट्री भी हो सकता है। तो ये हमारा हो गया सस्पेक्ट, क्योंकि ऑलरेडी एक्सपोजर मिला है उसको, वो उस एनवायरनमेंट से आया जहाँ पे कोविड ऑलरेडी क्या था, स्प्रेड था, और फिर उसके अंदर ऐसे सिम्टम्स आए, तो हम ऐसा सोचेंगे कि यह व्यक्ति है वह कोरोना पॉजिटिव हो सकता है। तो ये हो गया सस्पेक्ट नंबर एक। सस्पेक्ट नंबर दो कौन सा है? सस्पेक्ट नंबर दो वह व्यक्ति है जो उस उस सेम बात है, उसके अंदर भी सेम साइन सिम्टम्स आ रहे हैं जो हमने पढ़ा, उसको फीवर आ रहा है और उसको कोई भी एक रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस का मैनिफेस्टेशन आ रहा है, और वह हिस्ट्री में ये बता रहा है कि वह एक ऐसे व्यक्ति के साथ रहा था जिसको जिसको COVID-19 पॉजिटिव हुआ, और ये जो ड्यूरेशन है वह एटलीस्ट 14 डेज से प्रायर का है। तो हम सम, समझेंगे कि ये जो इंडिविजुअल है वह क्या है, सस्पेक्ट इंडिविजुअल है। और तीसरा वह इंडिविजुअल जिसके अंदर सीवियर अक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस के मैनिफेस्टेशन आ रहे हैं और उसको हमको अस्पताल में भर्ती करना पड़ रहा है, ऐसी नौबत आ रही है, तो वह भी हमारा सस्पेक्ट केस है। तो मैं इसको और इजी कर देता हूँ। सस्पेक्ट का मतलब क्या है? कोई भी व्यक्ति जिसके अंदर फीवर है और फीवर के अलावा रेस्पिरेटरी इलनेस का प्रेजेंटेशन है, तो हम उसको सस्पेक्ट मानेंगे। और अगर वह व्यक्ति ये बोलता है कि मैं उस एरिया से आया हूँ जहाँ पे कोविड था, मैं उस रीजन से आया हूँ जहाँ पे ये एपिसेंटर था, वहाँ पे स्प्रेड था, तो वो हमारा सस्पेक्ट हो गया। या वह यूँ बोलता है कि साहब मैं ऐसे व्यक्ति के साथ रहा जिसको कोविड पॉजिटिव था, तो वो हमारा सस्पेक्ट हो गया। और तीसरा मैं यूँ बोल रहा हूँ कि अगर कोई पेशेंट है, उसके अंदर ऐसी कोई हिस्ट्री नहीं है, फिर भी अगर उसके अंदर ऐसे मैनिफेस्टेशन आ रहे हैं कि हमको उस व्यक्ति को हॉस्पिटलाइज करने का नौबत आ रहा है, तो आप उसको सस्पेक्ट मानेंगे। तो ये सस्पेक्ट केस हुआ जो आपको समझना है। वह व्यक्ति जो कि सीवियर इल है और हॉस्पिटलाइज करने की नौबत आ रही है, और वह व्यक्ति जिसके अंदर साइन सिम्टम्स हैं और हिस्ट्री में देखा गया तो एक्सपोजर है कि वो उस एरिया से आ रहा है या उस व्यक्ति के साथ रहा हुआ है, तो वो हमारा हो गया सब सस्पेक्ट। प्रोबेबल केस कौन सा है? प्रोबेबल केस का मतलब वह व्यक्ति, वह सस्पेक्ट जिसका हमने इन्वेस्टिगेशन किया है और वह इन्वेस्टिगेशन इनकंक्लूसिव है। Suspect case for whom testing for COVID nineteen is inconclusive, तो उसको हम प्रोबेबल केस मानेंगे। और कंफर्म केस वह हो गया जिसके अंदर हमने जांच की और जांच है वह पॉजिटिव आ गई। जैसे आप समझो कि आरटीपीसीआर अगर पेशेंट के अंदर पॉजिटिव आ गई तो उस केसेस को हम बोलते हैं कंफर्म केस। तो सिंपल सा बात है, कंफर्म केस वह है जिसमें आरटीपीसीआर पॉजिटिव है, प्रोबेबल केस वह है जिसके प्रोबेबल केस वह है जो कि सस्पेक्ट इंडिविजुअल है जिसकी कोविड की टेस्टिंग है वह अभी तक इनकंक्लूसिव है, तो वह हमारा क्या हो गया, प्रोबेबल केस हो गया। और सस्पेक्ट मैंने बोला कुछ ऐसे प्रेजेंटेशन आ रहे हैं और हिस्ट्री के अंदर हमें हमने देखा तो वह उस एरिया उस रीजन से आया हुआ है और ऐसे व्यक्ति में हिस्ट्री मिला कि वह Covid-19 वाले व्यक्ति के साथ रहा हुआ है, तो उसको हमने सस्पेक्ट माना। तो प्रॉपर हिस्ट्री फिजिकल एग्जामिनेशन जब हम करते हैं तो हम ये डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं कि ये जो पेशेंट है वह सस्पेक्ट कैटेगरी में है, ये जो पेशेंट है वह प्रोबेबल है, कंफर्म है। ऐसा आप डिसइंटीग्रेशन कर सकते हैं। तो पहला इंपॉर्टेंट बात है डायग्नोस्टिक इन्वेस्टिगेशन में प्रॉपर हिस्ट्री लेना, प्रॉपर फिजिकल एग्जामिनेशन करना, ताकि आप केस को बहुत अच्छे से समझ पाए। उसके बाद मैंने आपको बोला कि साहब पेशेंट के अंदर हम इस बीमारी के कॉज, कंडीशन, कॉम्प्लिकेशन को असेस करना चाहते हैं, तो हम पेशेंट में वेरियस इन्वेस्टिगेशन परफॉर्म करेंगे। वेरियस इन्वेस्टिगेशन के अंदर अगर आप देखें तो जो सबसे कॉमन यूज़ किया जाता है इस बीमारी को कंफर्म करने के लिए, जिसको हम बोलते हैं आरटीपीसीआर। आप बोलते हैं साहब आरटीपीसीआर जो है वह एक इन्वेस्टिगेशन है जो यूज़ किया जाता है पेशेंट के अंदर Covid-19 को कंफर्म करने के लिए। जैसे हम देखते हैं आरटीपीसीआर क्या है, तो आरटीपीसीआर जो है वह गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट माना गया है। अगर आपको एग्जाम में पूछे कि गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट कौन सा है जो इंडिविजुअल के अंदर Covid-19 को कंफर्म करता है, तो वह है आरटीपीसीआर। और आरटीपीसीआर का मतलब है reverse transcriptase polymerase chain reaction. Reverse transcriptase आप बोल सकते हैं इसका फुल फॉर्म कि आरटीपीसीआर है वह क्या है, तो real time reverse transcription polymerase chain reaction, ये इसका फुल फॉर्म है जो आपको ध्यान में रखना है। दूसरा इंपॉर्टेंट बात आपको ये ध्यान में रखना है कि ये गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट है, ये गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट है जो किया जाता है क्या कंफर्म करने के लिए, Covid-19 को कंफर्म करने के लिए। तो गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट है, यही कंफर्मेटरी टेस्ट है। आपको ये भी ध्यान में रखना है, अगर आपको पूछे कि निम्न में से कौन सा कंफर्मेटरी टेस्ट है, तो आपका आंसर होना चाहिए कि साहब आरटीपीसीआर जो है वह कंफर्मेटरी टेस्ट है जो Covid-19 को कंफर्म करने में मदद करता है। कैसे करते हैं और इसमें होता क्या है, तो आरटीपीसीआर जब हम करते हैं बच्चों, तो यहाँ पे लिख रखा है कि reverse transcription polymerase chain reaction. इसके अंदर क्या होता है साहब कि एक प्रक्रिया होती है जिसके अंदर हम रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करते हैं आरएनए को डीएनए के साथ, reverse transcription of RNA into DNA, और उन ऐसा करके फिर आप उसको एम्पलीफाई करते हैं स्पेसिफिक डीएनए टारगेट को, और उन सबको करने के लिए हम यूज़ क्या करते हैं, पॉलीमराइज चेन रिएक्शन को। तो ऐसा करके हम उस इंडिविजुअल के अंदर जो जीनोम है उस जीनोम को आइडेंटिफाई कर लेते हैं, उस आरएनए को आइडेंटिफाई कर लेते हैं जो कि COVID-19 मतलब सार्स कोव टू का है। तो इसलिए हम जो जांच करते हैं उसको बोलते हैं रियल टाइम, और आप बोल सकते हैं reverse transcription polymerase chain reaction. तो इसके बारे में दो तीन प्रश्न यही हैं। ये कंफर्मेटरी टेस्ट है, ये गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट है, ये शायद उसका पूरा नाम है, और इसके अंदर क्या यूज़ करते हैं तो सिंपल सा बात है साहब, जो एंटीजन कोरोना वायरस का है, जो एंटीजन कोरोना वायरस का है, जो आरएनए कोरोना वायरस का है, उस आरएनए को ही एक तरह से हम क्या कर रहे हैं साहब, डीएनए के साथ कंबाइन करके एम्पलीफाई करके उस पर्टिकुलर आरएनए को रिवील्ड कर रहे हैं। तो उसी को हम बोलते हैं reverse transcription polymerase chain reaction. तो आपको ध्यान में होना चाहिए साहब, आरटीपीसीआर के लिए फिर आपको क्या करना पड़ेगा, तो हमें साहब उस इंडिविजुअल के अंदर स्पेसिमेन ऑब्टेन करना पड़ेगा। आरटीपीसीआर के लिए हम क्या करते हैं, तो स्पेसिमेन हम ऑब्टेन करते हैं। स्पेसिमेन कहाँ से ऑब्टेन करते हैं, तो साहब नोज से, आप बोल सकते हैं नाक से, नेज़ल पाथवे से हम निकालते हैं। तो आपने देखा होगा साहब कि पेशेंट के अंदर नेज़ल पाथवे हुआ, नेजोफेरिंजियल ट्रैक हुआ, नेजोफेरिंजियल ट्रैक, ओरोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स हुआ, सलाइवा, स्पुटम और एंडोट्रेकियल एस्पिरेशन, एंडोट्रेकियल एस्पिरेशन। तो आरटीपीसीआर को परफॉर्म करने के लिए हमको स्पेसिमेन लेना है, मतलब हम उस व्यक्ति के अंदर नेज़ल स्वैब लेंगे, हम एक स्वैब लेंगे और ये जो स्वैब है वह कहाँ से लिया जाएगा, तो साहब ये जो स्वैब है वह नेज़ल पाथवे से, नेजोफेरिंग से, ओरोफेरिंग से या सलाइवी से, या उन व्यक्ति में जिनमें ये पॉसिबल नहीं है कि यहाँ से ऑब्टेन किया जाए, उन इंडिविजुअल के अंदर एंडोट्रेकियल एस्पिरेशन करके हम इसको लेते हैं। अब ये जो स्वेब है वह आपका स्पेसिमेन है और इस स्पेसिमेन को हम यूज़ करते हैं और हम प्रयोगशाला में ले जाके उसकी जांच करवाते हैं और जांच का रिपोर्ट आ सकता है पॉजिटिव और नेगेटिव कि पेशेंट है वह पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो जब आप स्पेसिमेन ऑब्टेन करते हैं तो आपके पास जो स्टिक होगा जिसके अग्रभाग पे आप देखोगे स्वैब लगा हुआ होगा, उसको नेज़ल पाथवे के अंदर आपको इंसर्ट करना है। तो लगभग 8 से 10 सेंटीमीटर हम इंसर्ट करते हैं उस स्टिक को जिस पे स्वैब लगा हुआ है, up to nasopharynx, up to nasopharynx हम उसको इंसर्ट करते हैं। इसको होल्ड कैसे करते हैं, तो पेन की तरह ही ऐसे आपको होल्ड करना है और ऐसा करके हम उस एरिया से स्पेसिमेन को ऑब्टेन करते हैं। तो जैसे आप ये पेन की तरह होल्ड किया, पेशेंट को हाइपर एक्सटेंड किया, नेज़ल पाथवे के अंदर आप क्या करेंगे साहब, इसको इंसर्ट करेंगे। आठ से दस सेंटीमीटर इसको इंसर्ट करना है और उसके बाद आप उस स्पेसिमेन को ऐसा रोटेट करेंगे, उसको आप घुमाएंगे और फिर हम उस पेशेंट के अंदर स्पेसिमेन को ऑब्टेन करेंगे और उस स्पेसिमेन को ऑब्टेन करके उसको कैरियर के साथ कैरी करके लैब तक पहुंचाया जाएगा और लैब के अंदर उस पर्टिकुलर इन्वेस्टिगेशन को परफॉर्म किया जाएगा, जिसका रिपोर्ट आ सकता है कि इंडिविजुअल के अंदर जो स्पेसिमेन है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। वहाँ पे एक और चीज़ भी मेंशन होती है, बहुत बार हम देखते हैं सीटी रेशो, ऐसा आता है कि साहब सीटी रेशो क्या है, ऐसा पूछ सकता है आपको। तो सीटी रेशो का मतलब होता है cyclic threshold, cyclic threshold, threshold, cyclic threshold को हम बोलते हैं सीटी रेशो। ये सीटी वैल्यू भी होता है और सीटी रेशो भी बोलते हैं। ये बताता है एक तरह से वायरस लोड के बारे में। जितना ज़्यादा वायरस का लोड होगा उतना जो सीटी वैल्यू है वह कम होगा। तो आप बोल सकते हैं CT value is inversely proportional virus load. मतलब कम साइकिल के अंदर अगर आइडेंटिफिकेशन हो जाता है, इसका मतलब इंडिविजुअल का जो स्पेसिमेन है वह अच्छे से कंसंट्रेट था, इसलिए पेशेंट में कम साइकिल में ही वह एम्पलीफाई कर पाया और रिजल्ट पेशेंट का पॉजिटिव आया। तो याद रखना सीटी रेशो जितना कम है उतना पेशेंट के अंदर वायरस लोड ज़्यादा है। अब उसका ये मतलब नहीं है कि पेशेंट की पूरी बॉडी के अंदर वायरस लोड है वो उसी के प्रपोर्शन में होगा। बहुत बार हम स्पेसिमेन को बहुत अच्छे तरीके से लेते हैं तो उसके अंदर आप देखते हो बहुत इजीली आप वायरस को रिवील्ड कर पाते हैं। और बहुत बार ऐसा हो सकता है, बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है, स्पेसिमेन कलेक्शन कैसे हुआ था, उसका केयरिंग कैसे हुआ, इन्वेस्टिगेशन कैसे परफॉर्म हुआ। लेकिन अगर आपको सीटी वैल्यू के बारे में पूछे, सीटी वैल्यू में एच आर सी टी की बात नहीं कर रहा मैं, आर टी पी सी आर की बात कर रहा हूँ, तो उसके अंदर आपको ये ध्यान में रखना है कि जितना कम साइक्लिक थ्रेशोल्ड के अंदर रिजल्ट आता है उतना ही पेशेंट के अंदर जो वायरस लोड है वह क्या है, ज़्यादा है, क्योंकि कम साइकिल के अंदर वायरस है वह क्या हो रहा है साहब, परसीव हो रहा है। तो यहाँ पे हमने देखा, तो आपको बेसिक बात क्या ध्यान में रखनी है, तो पहली इंपॉर्टेंट बात है कि which of the following investigation help us to confirm COVID-19, specially हमारे यहाँ पे किया जाता है आर टी पी सी आर।
फुल फॉर्म क्या है? तो real time reverse transcription polymerase chain reaction. इसके अंदर क्या करते हैं तो हम साहब नेज़ल स्वैब या अलग अलग एरिया से स्पेसिमेन को ऑब्टेन करते हैं। ये डिपेंड करता है इंडिविजुअल का कंडीशन पे। बहुत बार हमको एंडोट्रेकियल एस्पिरेशन भी करना पड़ता है क्योंकि इंडिविजुअल है वो इंटूबिटेड रहते हैं। तो ठीक है साहब, आप स्पेसिमेन को ऑब्टेन करें। स्पेसिमेन को ऑब्टेन करने में आपको इतना ध्यान में रखना है कि जो नेज़ल स्टिक है उसको आठ से दस सेंटीमीटर इंसर्ट करते हैं, तब तक करते हैं जब तक कि पीछे से नेज़ो फेरिंग्स का फ्लोर नहीं आ जाता। फिर अच्छे से स्पेसिमेन को ऑब्टेन करना है, अच्छे से उसको कैरी करना है और अच्छे से उसको लैब को पहुंचाना है। और वहाँ पे इस प्रक्रिया का अंजाम होगा जहाँ पे रिजल्ट आएगा कि पेशेंट है उसको COVID-19 है या नहीं है। और सेम टाइम वहाँ पे सिटी वैल्यू भी मेंशन होती है, तो उस सिटी वैल्यू को भी आप देख सकते हैं, वह कम से कम वायरस लोड के बारे में बताता है जो हमें ध्यान में होना चाहिए। तो ये एक टेस्ट है जिसको हमने बोला आरटीपीसीआर। आप बहुत बार लिखते हैं NAAT, N A double T, nucleic acid amplification test, nucleic acid acid amplification, nucleic acid amplification test, NAAT. Cartridge base C B NAAT भी बोलते हैं, नाट भी बोलते हैं, तो आप न्यूक्लिक एसिड एम्प्लीफिकेशन टेस्ट बोलते हैं। बहुत बार ट्रू नेट लिखा आता है। आरटीपीसीआर आप ध्यान में रखिएगा, आरटीपीसीआर एक इंपॉर्टेंट इन्वेस्टिगेशन है। इसके अलावा अगर आप देखें तो हम रैपिड एंटीजन टेस्ट भी कराते हैं। रैपिड एंटीजन टेस्ट ऐसा लिखा आता है, rapid antigen test, RAT, rapid antigen test. और ये जो रैपिड एंटीजन टेस्ट है उसके अंदर उस वायरस के प्रोटीन को डिटेक्ट किया जाता है। वायरस का जो प्रोटीन होता है उस प्रोटीन को हम क्या करते हैं, सब डिटेक्ट करते हैं, डिटेक्शन ऑफ वायरस प्रोटीन। और ये हमको बहुत इमीडिएट रिजल्ट देता है, क्योंकि ये टेस्ट इमीडिएट रिजल्ट देता है तो इसलिए हम इसको बोलते हैं rapid antigen test. Full form लिख लीजिएगा, रैपिड एंटीजन टेस्ट। इसका फ़ायदा ये है कि ये इमीडिएट रिजल्ट देता है और नुकसान ये है कि इसकी जो सेंसिटिविटी है वो आरटीपीसीआर से बहुत कम है। इसके अंदर भी हमको क्या ऑब्टेन करना पड़ेगा, तो इसके अंदर भी हम सेम बात है कि साहब हम उस इंडिविजुअल से ऑब्टेन करेंगे स्पेसिमेन को, तो आपको नेज़ल स्वैब लेना होगा और ये जो स्वैब है उसको हम ऑब्टेन करेंगे नेज़ल, नेज़ोफेरिंजियल और सलाइवा से।
और फिर हम उसको क्या करेंगे साहब, इन्वेस्टिगेशन करेंगे। तो यहाँ पे ऐसा भी किया जाएगा तो उसको बोलते हैं रैपिड एंटीजन टेस्ट। आजकल रैपिड एंटीजन टेस्ट देखा जाए तो उसकी पोर्टेबल चीज़ें अवेलेबल हैं। एबॉट करके एक कंपनी है जिसने बना रखा है, जिसके अंदर क्या करते हैं तो इसको भी हम बता देते हैं कि कैसे ये परफॉर्म होता है और आपको क्या ध्यान में रखना है, क्योंकि ये घर के अंदर भी इजीली परफॉर्म हो सकता है। एक पूरा किट आता है, इस किट के अंदर क्या कुछ ऐसी बातें आती हैं हम देख लेते हैं, क्योंकि ये हमें एक्सप्लेन करना पड़ सकता है। तो साहब एक किट आता है जो रैपिड एंटीजन टेस्ट को परफॉर्म करने में हमको मदद करता है। इसके अंदर एक टेस्ट डिवाइस होती है, इसके अलावा एक ट्यूब होती है, ट्यूब के अलावा एक बफर सॉल्यूशन होता है पॉइंट फोर एम एल, एक स्वैब होता है जिससे हम स्पेसिमेन को ऑब्टेन करते हैं, और एक बैग होता है जिसमें हम इन सब चीज़ों को डिस्कार्ड करेंगे, और एक रैक होगा जिसके अंदर इस ट्यूब को प्लेस किया जाएगा। तो ये चार से पांच इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ये स्लाइड है, ठीक है जी, जो टेस्ट टेस्ट स्ट्रिप्स समझिए, एक ट्यूब है, एक बफर सॉल्यूशन का बोतल है, इसके अलावा एक स्वैब को ऑब्टेन नेज़ल स्वैब है, स्टिक है, इसके अलावा हम देखते थे एक रैक्स है जिसके अंदर इस ट्यूब को रखा जाएगा। ये सब चीज़ें हमारे पास अवेलेबल होती हैं इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए। अब क्या करते हैं, सबसे पहले जो बफर हमने लिया, ये जो बफर है, जैसे आपने फेवी फेविक्विक देखा होगा, फेविक्विक को हम क्या करते हैं साहब, खोलते हैं, वैसे इस बफर को अनकैप करना है और अनकैप करके इस बफर को, इस सॉल्यूशन को आप पोर करेंगे इस ट्यूब के अंदर। तो पहला इंपॉर्टेंट स्टेप यही है कि साहब हम इस बफर को अनप्लग करेंगे और बफर को अनप्लग करके इस ट्यूब के अंदर इसको डालेंगे। ट्यूब को डालेंगे तो ट्यूब है उसके अंदर आप इसको डालिएगा और ट्यूब में डालने के बाद इस ट्यूब को इस रैक में रख दीजिएगा। ये आपको करना है, अनप्लग करना है, ट्यूब में डालना है और ट्यूब को आप रैक में रखेंगे सीधा ऐसे। बफर डालने के बाद क्या करेंगे तो सब हम ओपन करेंगे उस स्वैब स्टिक को जिससे हम स्पेसिमेन लेने जा रहे हैं। अब ये जो स्वैब स्टिक है उसको लगभग दो सेंटीमीटर अंदर insert the soft end of swab through back into your nostril, मतलब नाक में आप लगभग उसको दो सेंटीमीटर इंसर्ट करेंगे और दो सेंटीमीटर इंसर्ट करने के बाद आप उसको रोटेट करेंगे फाइव टाइम। जैसे आपने बोला कि साहब नाक में इसको इंसर्ट किया, इंसर्ट करने के बाद आप क्या करेंगे साहब, उसको रोटेट करेंगे साहब पाँच टाइम। फिर सेम प्रक्रिया आप दूसरी नोस्ट्रिल में करेंगे, फिर से दो सेंटीमीटर अंदर इंसर्ट करेंगे, फिर इसको रोटेट करेंगे फाइव टाइम।
और रोटेट करने के बाद उस स्पेसिमेन को आप क्या करेंगे, उस ट्यूब के अंदर रख देंगे। जैसे रोटेट किया, उसके बाद हमने क्या किया, उस स्पेसिमेन को वो जो ट्यूब थी जिसमें आपने बफर डाला था उसके अंदर आप ऐसा रखेंगे और रखने के बाद उसको अच्छे से हमें क्या करना है, ऐसा स्विल करना है, मतलब ऐसे ऐसे इसको घुमाना है। पाँच बार आप इसको ऐसा घुमाइए, फिर उसको ऐसा पिंच करिए। पिंच करने का मतलब ये है कि उस स्वैब को आप ऐसे करके क्या करेंगे, पिंच करेंगे। और पिंच करने के बाद ये जो स्टिक है उस स्टिक को यहाँ से हम क्या करेंगे, तोड़ देंगे। तो ठीक है साहब, ऐसा किया, उसके बाद आप इस स्टिक को यहाँ पे तोड़ दीजिए। ये जो स्वैब है वह अंदर ही रह जाएगा इस बफर सॉल्यूशन के साथ। अब आप ऊपर से जो ट्यूब है उसको क्या कर दीजिए, बंद कर दीजिए। जैसे ये ट्यूब को हमने क्या कर दिया, बंद कर दिया। ट्यूब को बंद करने के बाद इस सॉल्यूशन की कुछ ड्रॉप्स होती हैं, उन ड्रॉप्स को हम इस पर्टिकुलर स्ट्रिप के अंदर डालेंगे जो टेस्ट हमारी स्प्रिट है। तो जैसे ही हमने ये किया, उसके बाद क्या किया जाएगा, उसके बाद आप ऊपर से इसको ब्लू कैप से इसको बंद कर दीजिए। अब हम खोलने वाले हैं नीचे वाला एरिया जहाँ पे सॉल्यूशन है। फिर आपने क्या किया, जो डिवाइस है उसको फ्लैट सरफेस पे रखना है। और डिवाइस को जब आप देखते हो तो उसके अंदर एक सी होता है, एक टी होता है और एक यहाँ पे वेल होती है जिसके अंदर हमको फ्लूइड को डालना होता है। ठीक है साहब, हमने डिवाइस को ऐसा सीधा रखा, डिवाइस को सीधा रखा और फिर हमने पाँच ड्रॉप उस वेल के अंदर उस सॉल्यूशन की डाली जिसके अंदर हमने स्पेसिमेन ऑब्टेन किया था। ऐसा करने के बाद हम पंद्रह मिनट क्या करते हैं, वेट करते हैं। और पंद्रह मिनट वेट करने के बाद हम देखते हैं उसका रिजल्ट। लेकिन याद रखना पंद्रह मिनट के बाद देखना है, do not read the result earlier than fifteen minutes और आफ्टर ट्वेंटी मिनट्स। मतलब पंद्रह से बीस मिनट के बीच में हमको उस रिजल्ट को देखना है। अब रिजल्ट क्या आ सकता है, रिजल्ट में ये आ सकता है, अगर आप, आप इसको देखें, अगर स्ट्रिप आपको नहीं दिख रही है तो ये वेल है जिसमें हमने फ्लूइड को डाला और इसके बाद हमारा आता है साहब इसके अंदर फ्लैट एरिया होता है, उसके अंदर हमको लाइंस दिखती है। एक लाइन है जिसको हम सी बोलते हैं और दूसरी लाइन है उसको हम टी बोलते हैं। सी का मतलब होता है कंट्रोल, क्या होता है बच्चे, कंट्रोल, और टी का मतलब होता है टेस्ट। याद रखिएगा रिजल्ट है वो 15 से 20 मिनट में पढ़ना है। तो आपने जैसे पाँच ड्रॉप यहाँ पे डाला, उसके बाद हमने 15 मिनट का वेट किया। वेट करने के बाद देखिए इस स्ट्रिप को, उस स्ट्रिप के अंदर क्या हो सकता है। ये हो सकता है कि उस स्ट्रिप के अंदर आपको टी वाली वैल्यू तो मिल जाए, मतलब टेस्ट वाली वैल्यू तो मिल जाए, लेकिन सी वाला वैल्यू आपको नहीं मिले। तो टेस्ट वाले में तो लाइन आ रही है लेकिन सी वाले में लाइन नहीं आ रही, इसका मतलब ये इनवैलिड रिजल्ट है, ये रिजल्ट नहीं माना जाएगा क्योंकि सी तो कंपलसरी है, कंट्रोल तो आना ही है।
दूसरे में क्या हुआ साहब, सी की वैल्यू भी आ गई और टी की वैल्यू भी आ गई, इसका मतलब पेशेंट पॉजिटिव है, उसके अंदर कोरोना का एंटीजन है। और तीसरे में क्या देखा हमने, तीसरे में देखा सी तो है, टी नहीं है, इसका मतलब पेशेंट है वो नेगेटिव है। और ये जो आइटम्स हैं उनको प्रॉपर आप डिस्पोज ऑफ करेंगे किसके अंदर, उस बैग को जो हमें प्रोवाइड कर रखी है। तो बहुत सिंपल है साहब, ऐसा हम कर सकते हैं, इवन आप सलाह दे सकते हैं कम्युनिटी के अंदर। इस टेस्ट को बहुत से लोग इजीली परफॉर्म करते हैं। तो ये बेसिक इसके अंदर स्टेप्स थी और आपके पास ऐप होगा, उस ऐप के थ्रू आप अपना रिजल्ट का फ़ोटो खींच के भेज दीजिए, आईसीएमआर वाले उस रिजल्ट को क्या कर देंगे, अपलोड कर देंगे, पॉजिटिव नेगेटिव और can not वाला जो भी है उसको अपलोड कर देंगे साइट्स के ऊपर। तो ठीक है, ऐसा कुछ करना है आपको ध्यान में रखना है। मैं शॉर्ट में बोलता हूँ, डिवाइस ये चीज़ें आएंगी। सबसे पहले बफर को लेना है, बफर को पोर करना है ट्यूब में, फिर ट्यूब को डालना है रैक में, फिर स्वैब को निकालना है, स्पेसिमेन ऑब्टेन करना है, फिर इस स्वैब को डालना है ट्यूब के अंदर और बफर सॉल्यूशन के साथ इसको मिक्स करना है। सॉल्यूशन को अंदर मिक्स करके ऊपर से ये जो ट्यूब है ब्लू इसको लगा देंगे। लगाने के बाद क्या करेंगे, आप इस स्ट्रिप को स्ट्रिप को टेस्ट डिवाइस को हम ओपन करेंगे, उस टेस्ट डिवाइस को फ्लैट सरफेस पे रखेंगे, फिर ये जो हमने सॉल्यूशन बफर का और एंटीजन के मिक्स का बनाया है उसको वेल में डालेंगे। वेल में डालने के बाद 15 से 20 मिनट में पड़ा जाएगा। पड़ा जाने के रिजल्ट हो सकते हैं पॉजिटिव, नेगेटिव और आप बोल सकते हैं can not से जहाँ पे परफॉर्म है इनवैलिड। तो पॉजिटिव में क्या होगा, तो सी और टी दोनों लाइन मिलेगी। नेगेटिव में क्या होगा, तो सी पे तो लाइन मिलेगी, टी है वह लाइन वहाँ पे नहीं आएगी। और इनवैलिड के अंदर क्या होगा, टी तो आपका पॉजिटिव आ जाएगा लेकिन सी जो है वह क्या है साहब, पेशेंट में नहीं दिखेगा। तो ये जांच हम कर सकते हैं इंडिविजुअल के अंदर। तो ये रैपिड एंटीजन टेस्ट है जो इमीडिएट रिजल्ट देता है इंडिविजुअल के अंदर। तो यहाँ पे हमने देखा साहब टेस्ट के अगर बाई चांस नाम आए तो हमें ये ध्यान में रखना है बच्चों की R T P C R confirmatory test है, रिलेटिवली मोर सेंसिटिव है, गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट माना गया है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि रैपिड एंटीजन टेस्ट इस प्रकार हम चीज़ें अवेलेबल है उसको हम इवन परफॉर्म कर सकते हैं, ये चीज़ हमको ध्यान में रखनी है। तो ये टेस्ट हो सकता है। इसके अलावा हम क्या कुछ ऐसे टेस्ट है जो इंडिविजुअल के अंदर परफॉर्म करेंगे। आप सीरोलॉजिकल टेस्ट करते हैं जहाँ पे एंटीबॉडीज़ को असेस किया जाता है। हम बोलेंगे साहब serological test where one can assess antibody. Serological test के अंदर हम क्या देखते हैं, तो हम इंडिविजुअल के अंदर एंटीबॉडीज़ देखते हैं सार्स कोव टू के अगेंस्ट, I G M और आई जी जी।
हो सकता है पेशेंट के अंदर एंटीबॉडी असेस की जाए किसके अगेंस्ट, सार्स कोव टू के अगेंस्ट। तो ये एक सीरियो सीरोलॉजिकल टेस्ट है जहाँ पे एंटीबॉडी का असेसमेंट किया जाएगा। तो कन्फर्मेटरी आरटीपीसीआर है, रैपिड एंटीजन भी एक प्रकार से टेस्ट यूज़ किया जाता है, लेकिन मोर रिलायबल आरटीपीसीआर है। सीरोलॉजिकल टेस्ट से हमें बस इतना मालूम पड़ेगा कि पेशेंट में इन्फेक्शन हुआ है और पेशेंट को इन्फेक्शन हुआ था या हुआ है, क्योंकि आईजीएम और आईजीजी एंटीबॉडी अगर उस इंडिविजुअल के अंदर मिलेंगी तो ये ये बताएगा कि पेशेंट एक्सपोज है और पेशेंट में कोविड हुआ होगा या हुआ है। तो ठीक है, ये भी टेस्ट हम पेशेंट के अंदर करवाते हैं। तो हमारे लिए अगर एग्जाम में पूछा जाए तो कन्फर्मेटरी तो आरटीपीसीआर ही है जो ध्यान में रखना है। बहुत बार नाट, ट्रूनेट ऐसे शब्द यूज़ किए जाते हैं तो उसको भी समझना है कि उसका मतलब क्या है, आप ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट हम कर सकते हैं टेस्ट जो बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, जिनके अंदर हम बोलेंगे साहब आप पेशेंट के अंदर चेस्ट एक्सरे कराते हैं। चेस्ट एक्सरे कराइए बॉस, और ये जो चेस्ट एक्सरे है वह रिवील करेगा उस पेशेंट के अंदर लंग्स की एक्चुअल सिचुएशन को। तो चेस्ट एक्सरे जब हम कराते हैं तो चेस्ट एक्सरे में जो आने वाले चेंजेस हैं वह बताएंगे कि साहब पेशेंट को निमोनिया है और टिपिकल निमोनिया है, एग्जैक्टली है क्या यूँ। तो चेस्ट एक्सरे की जब हम बात कर लें तो हम देख लेते हैं साहब इंडिविजुअल के अंदर चेस्ट एक्सरे जब आप कराएंगे तो चेस्ट एक्सरे के अंदर हमें क्या मिलेगा। चेस्ट एक्सरे में हम देख सकते हैं ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी। आप बोलेंगे साहब पेशेंट के अंदर ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी मिलता है। ये जो ओपेसिटी है वो मिलता है ज़्यादातर मिडल और लोअर लोब में। जो मिडल और लोअर लोब हैं वह यूजुअली अफेक्ट होते हैं। वहाँ पे हम देखते हैं कंसोलिडेशन मिलेगा, वहाँ पे आप एक प्रकार की ओपेसिटी देखोगे जिसको ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी बोलेंगे। जैसे यहाँ पे ऑलरेडी मार्क कर रखा है कि ये जो एरिया है यहाँ पे हेजीनेस है और ये डिफाइन करता है कि इस इंडिविजुअल के अंदर ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी है, और ऐसा पैटर्न आना इस बात को सजेस्ट करता है कि पेशेंट को COVID-19 है। एक्सरे देखा जाए तो यहाँ पे तीनों कंपैरिजन में बता रखा है, नॉर्मल कैसा है, न्यूमोनिया में क्या होने वाला है और COVID-19 के अंदर क्या होने वाला है। तो जो हेजीनेस हमको दिखेगा, जो कंसोलिडेशन दिखेगा, उसको रिवील करने के लिए हम शब्द यूज़ करते हैं ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी। और ये जो ओपेसिटी है वो एंटायर लंग्स के अंदर दिख सकती है, जैसे यहाँ बता रखा है कि लोअर और जो मिडल लोब है उनमें ये देखा जा सकता है। अब इसी चीज़ को और अच्छे से परसीव करने के लिए हम उस इंडिविजुअल के अंदर क्या करते हैं, आप उस इंडिविजुअल के अंदर एचआरसीटी कराते हैं। हम उस व्यक्ति के अंदर क्या कराएंगे साहब, एचआरसीटी कराएंगे, हाई रिजोल्यूशन सीटी स्कैन। किसका कराएंगे साहब, चेस्ट का, जिसको हम क्या बोलते हैं, एचआरसीटी। आप पेशेंट के अंदर एचआरसीटी कराते हैं। जब हम एचआरसीटी कराते हैं तो हम उस इंडिविजुअल के अंदर चेस्ट के अंदर लंग्स में पाए जाने वाले चेंजेस को देखते हैं। अगर आपको पूछे कि साहब लंग्स में क्या दिखेगा, तो बच्चों यहाँ पे कुछ नाम है जो ज़रूर आपको ध्यान में रखने चाहिए। पहला इंपॉर्टेंट नाम है, जब हम एचआरसीटी कराते हैं इंडिविजुअल के चेस्ट का, लंग्स का जब हम असेसमेंट करते हैं, तो जो टिपिकल चेंजेस हमको लंग्स में मिलेंगे वह टिपिकल चेंजेस क्या मिलेंगे? वह टिपिकल चेंजेस जो हैं वह लंग्स में मिलेंगे। वह मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि साहब पेशेंट के अंदर कंसोलिडेशन होगा। हम देख रहे हैं साहब इंडिविजुअल में क्या होगा, कंसोलिडेशन। आप देखेंगे इंडिविजुअल के अंदर ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी होगा। हम ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी के अलावा शब्द यूज करते हैं इंडिविजुअल में क्या होने वाला है चेस्ट एक्सरे तथा एचआरसीटी के अंदर, तो इंटरलोब्यूलर, इंटरलोब्यूलर सेप्टल थिकनेस दिखेगा। इंटरलोब्यूलर सेप्टल थिकनेस हम पेशेंट के अंदर ऑब्जर्व कर सकते हैं इस इंडिविजुअल में। Moreover interlobular septal thickness के अलावा हम क्या देखते हैं, तो हम एक शब्द यूज करते हैं reverse halo sign. Reverse halo sign, reverse halo sign ऐसा हम टर्म यूज करते हैं और इसी साइन को हम बोलते हैं अटॉल साइन। अटॉल साइन देखा जाता है इंडिविजुअल के अंदर। आप बोलेंगे साहब पेशेंट के अंदर क्रेजी पेविंग पैटर्न दिखता है, क्रेजी पेविंग पैटर्न्स हमको एचआरसीटी में दिखता है। तो ये सब टिपिकल प्रेजेंटेशन है जो हम इस इंडिविजुअल के अंदर देखते हैं। जैसे यहाँ पे अगर आप देखते हो तो इस व्यक्ति के अंदर ये जो एरिया है वह किस वे में अफेक्ट हो रखा है, तो यहाँ पे अलग-अलग प्रेजेंटेशन है। अगर आप देखें तो मैंने आपको बोला कि साहब पेशेंट के अंदर रिवर्स हेलो साइन मिलता है, ये इंटरलोबुलर थिकनेस है, ये जो आप देख रहे हो ये क्या है साहब, reverse halo sign. Reverse halo sign में क्या होगा, तो आप देखेंगे जो सेंट्रल एरिया है, जैसे मैं इसको ड्रॉ करता हूँ ऐसे, तो जो सेंट्रल एरिया है, जैसे मैंने ये जो येलो येलो बनाया है, ये जो सेंट्रल एरिया है वह सेंट्रल एरिया में अगर हम देखते हैं तो पेशेंट में ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी होता है और ये जो पेरिफेरल एरिया है वो उस पेरिफेरल एरिया के अंदर कंसोलिडेशन हमको दिख रहा है। तो ऐसा अगर हमको दिख रहा है, जैसे यहाँ पे ये बता रखे हैं, तो उसी को हम क्या बोलते हैं साहब, अटोल साइन बोलते हैं, रिवर्स हेलो साइन बोलते हैं। जहाँ पे बीच के अंदर देखा जाए तो ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी है और पेरिफेरी के अंदर देखा जाए तो कंसोलिडेशन है। तो ये चीज़ हम पेशेंट के अंदर ऑब्जर्व करते हैं।
तो पूछा जाए कि एक पेशेंट के अंदर एचआरसीटी है तो एचआरसीटी में पाए जाने वाले जो चेंजेस हैं वह क्या हो सकते हैं? तो कंसोलिडेशन होएगा साहब। इंडिविजुअल के अंदर जो ओपेसिटी दिखता है उसको हम ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी बोलते हैं। जो इंटरलोबुलर एरिया है वहाँ पे हमें थिकनेस मिलता है। इसके अलावा देखें तो हम पेशेंट के अंदर reverse halo sign, atoll sign देख सकते हैं। आप क्रेजी पेविंग पैटर्न इंडिविजुअल के अंदर ऑब्जर्व कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कौन सा लंग्स अफेक्ट है, कौन सा लोब अफेक्ट है, और उसके आधार पे हम यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ हैं उनके बारे में अध्ययन करते हैं। अब यही एचआरसीटी के अंदर हम देखते हैं, जब हम एचआरसीटी कराते हैं तो एचआरसीटी के बाद उसके अंदर पाए जाने वाले जो चेंजेस हैं उसको देखने के लिए हम उस व्यक्ति के अंदर सिटी स्कोर को देखते हैं। सिटी स्कोर है वह बताएगा कि उस इंडिविजुअल का लंग्स है वह कितना इन्वॉल्व है, मतलब लंग्स कितना इन्वॉल्व है और उस लंग्स के अंदर कितनी ओपेसिटी है। उस ओपेसिटी को देखने के लिए हम उस पेशेंट के अंदर एचआरसीटी कराते हैं और एचआरसीटी कराते हैं तो एचआरसीटी कराते हैं तो उसके बाद हम देखते हैं कि उस व्यक्ति का लंग्स कितना अफेक्ट है, उसके लोब कितने अफेक्ट हैं। उस चीज़ को हम समझने के लिए हम सिटी स्कोर के द्वारा उसको रिवील्ड करते हैं। सिटी स्कोर जो है वह क्या है, तो आप देखते हैं सब सिटी स्कोर है वह आउट ऑफ 25 होगा। अगर सिटी स्कोर है वह 8 से कम आ रहा है तो हम बोलेंगे पेशेंट को माइल्ड कंडीशन है। सिटी स्कोर है वह 9 से 15 आ रहा है किसी इंडिविजुअल के अंदर तो आप उसको बोलेंगे साहब पेशेंट को मॉडरेट कोविड है। और इसी प्रकार सिटी स्कोर है वो 15 से ज़्यादा आ रहा है तो हम उसको सीवियर कोविड के अंदर कैटेगराइज करते हैं। अब देखते हैं कि ये जो सिटी स्कोर है वह कैसे हम किसी व्यक्ति के अंदर असेस करते हैं। तो जैसे यहाँ पे ये राइट लोब है और ये लेफ्ट लोब है, ये अपर लोब, मिडल लोब और लेफ्ट लोअर लोब हो गया और ये अपर लोब और लोअर लोब हो गया। टोटल ये जो लोब है वह पाँच है और पांचों को, पांचों लोबों को हमने कितना नंबर दिया है, फाइव नंबर दिया है। पाँच हम नंबर देते हैं तो पाँच लोब है और पाँच लोब में पाए जाने वाले चेंजेस के आधार पे हम उसको जीरो से फाइव नंबरिंग करेंगे। जैसे समझो कि एक लोब ले लेता हूँ कि ये लोअर लोब है। अब इस लोअर लोब का हम अध्ययन करते हैं। अगर लोअर लोब में का इन्वॉल्वमेंट नहीं हुआ है तो सिटी स्कोर हो गया जीरो। अगर लोअर लोब के अंदर पाँच परसेंट इन्वॉल्वमेंट हुआ है तो पाँच परसेंट से कम है तो आप, आप उसको नंबर देंगे एक। इसी प्रकार अगर इस लोब में पाँच से पच्चीस प्रतिशत इन्वॉल्वमेंट हुआ है तो हम उस लोब का नंबर देंगे दो।
इसी प्रकार इस इंडिविजुअल के अंदर जो इन्वॉल्वमेंट है वो मोर देन 75 है, मतलब मोर देन 75 परसेंट एरिया है जो इस लोब का अफेक्ट है, इसका मतलब उसका सिटी स्कोर हो गया पाँच। ऐसा हम प्रत्येक लोब में असेस करते हैं। तो समझो कि किसी के अंदर इन्वॉल्वमेंट हुआ ओनली पाँच से पच्चीस परसेंट, तो ये दो हो गया। इस लोब के अंदर मिडल लोब में इन्वॉल्वमेंट हुआ, जैसे मैंने बोल रहा हूँ पचास से पचहत्तर प्रतिशत, तो इसका स्कोर हो गया चार। लोअर लोब में समझो कि साहब जो इन्वॉल्वमेंट है वो मोर देन 75 परसेंट है, तो इसका स्कोर हो गया पाँच। वैसा ही इसके अपर लोब का हो गया, माना कि पाँच परसेंट से कम का इन्वॉल्वमेंट है तो एक, और पाँच से पच्चीस परसेंट का इन्वॉल्वमेंट इस एरिया का है तो दो। तो टोटल पाँच, दो सात, आठ, नौ, दस, तो इसका जो स्कोर हो गया वह कितना हो गया फोर्टीन आउट ऑफ ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब इस व्यक्ति को मॉडरेट कंडीशन है, इसको मॉडरेट कोविड है। तो बड़ा सिंपल है, आपको ध्यान में रखना है। सिटी स्कोर है उसकी टोटल वैल्यू जो है वह 25 है, 25 में से कितना आया, 8 से कम है, 9 से 15 है, 15 से ऊपर है, उसके आधार पे हम उसकी सीवियरिटी को डिसाइड करते हैं। हर लोब को 0 से 5 अंक दिए जा सकते हैं, डिपेंड करता है उसके इन्वॉल्वमेंट पे। अगर इन्वॉल्वमेंट नहीं है तो 0, अगर इन्वॉल्वमेंट है वो मोर देन 75 परसेंट है तो आप उसको बोलेंगे साहब पेशेंट के अंदर पाँच अंक है। तो जीरो से पाँच हम पेशेंट के अंदर अंक प्रदान कर सकते हैं, डिपेंड करता है इन्वॉल्वमेंट कैसा है। प्रत्येक लोब के साथ ऐसा किया जाएगा और ऐसा करने के उपरांत हम टोटल कैलकुलेशन करेंगे और जो टोटल कैलकुलेशन आएगा वह बताएगा कि इस इंडिविजुअल के अंदर क्या सीटी वैल्यू है पेशेंट के अंदर। तो इसके आधार पे हम समझ सकते हैं कि पेशेंट के अंदर फेफड़े का इन्वॉल्वमेंट कैसा है। जैसे यहाँ पे एक सीटी स्कैन बता रखा है और इस सीटी स्कैन के अंदर राइट लोअर लोब के बारे में बता रखा है कि राइट लोअर लोब का इन्वॉल्वमेंट कैसा है। अभी आप इस स्कैन को देखते हैं तो हमें इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं दिख रहा है, इसलिए हम इसको मार्क कर रहे हैं कि साहब इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, जीरो। इसी प्रकार इसी राइट लोअर लोब को हम फर्दर देखेंगे तो यहाँ पे देखा गया है कि जो साहब जो इन्वॉल्वमेंट है वह पेशेंट के अंदर जो हो रहा है वह लेस देन फाइव परसेंट है। अब लेस देन फाइव परसेंट है तो हम इसको मार्क कर रहे हैं एक। कितना मार्क कर रहे हैं? एक, क्योंकि जो इन्वॉल्वमेंट है वह क्या है बच्चों, लेस देन फाइव परसेंट है। तो लेस देन फाइव परसेंट है तो हम इसको एक बोल रहे हैं। यहाँ पे जैसे आप देख रहे हो जो इन्वॉल्वमेंट है वह इससे ज़्यादा है, पाँच से पच्चीस प्रतिशत हम इन्वॉल्वमेंट देख रहे हैं, तो यहाँ पे हम अंक दे रहे हैं उसको दो। इसी प्रकार जो इन्वॉल्वमेंट है वह छब्बीस से पचास प्रतिशत में है, मतलब जो इन्वॉल्वमेंट हो रहा है साहब इंडिविजुअल के अंदर वह क्या हो रहा है, वह उस व्यक्ति के अंदर 26 से 50 प्रतिशत हो रहा है तो यहाँ पे हम उसको अंक देंगे तीन। इसी प्रकार जो इन्वॉल्वमेंट है वह उससे भी ज़्यादा हो रहा है, 50, 60, 75 प्रतिशत हो रहा है, 50 से 75 प्रतिशत हो रहा है तो हम उसको अंक दिए हैं चार। और अब आप देख रहे हो सब इन्वॉल्वमेंट है वह मोर देन 75 परसेंट है तो हम उसको अंक दे रहे हैं पाँच। तो ये बताता है सीटी स्कोर, और जितना वैल्यू आया उसके आधार पे हम पेशेंट के अंदर क्या करेंगे, सीटी स्कोर को डिसाइड करेंगे। तो पहला इंपॉर्टेंट बात है, एचआरसीटी एक इंपॉर्टेंट इन्वेस्टिगेशन है जिसको हम यूज़ करते हैं उस इंडिविजुअल के अंदर लंग्स के इन्वॉल्वमेंट को असेस करने के लिए। एचआरसीटी के अंदर पाए जाने वाले चेंजेस जो हमने देखे, जो क्लासिकल चेंजेस है वो क्या है, ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी देखना। ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी के अलावा हेलो साइन है साहब, हम पेशेंट के अंदर देखते हैं अटोल साइन, इन चीज़ों को हम ऑब्जर्व करते हैं। फिर उसकी सीवियरिटी को असेस करने के लिए हम सीटी सीवियरिटी स्कोर देखते हैं जो 25 में से हो सकता है, जिसको हम ऐसा असेस करते हैं। इसके अलावा हम पेशेंट के अंदर एक और पैटर्न देखते हैं जिसको हम बोलते हैं कोराड स्कोर। अब ये जो कोरेड्स है वह क्या है, तो पहला इंपॉर्टेंट बात यह है भाई कि कोरेड्स का फुल फॉर्म क्या है। कोरेड्स का जो फुल फॉर्म है वह है COVID nineteen reporting data system. COVID nineteen reporting and data system. ये एक डेटा सिस्टम है जो Covid-19 में जो सीटी स्कैन जो हमको दिखता है उस सीटी स्कैन को रिवील करने में हमको मदद करता है। ये बताता है कि पेशेंट में सस्पिशियस है कि उसको Covid-19 है, level of suspicious for pulmonary involvement of COVID-19. जितना कोरेड्स ज़्यादा होगा उतना हम समझेंगे पेशेंट को Covid-19 है, और जितना कोरेड्स है वह कम है उसके आधार पे हम सोचेंगे कि पेशेंट को Covid-19 नहीं हो सकता। जैसे यहाँ पे बता रखा है कि कोई इंडिविजुअल है जिसका कोराड्स ज़ीरो है, इसका मतलब ये है कि इस इंडिविजुअल के अंदर स्कैन है वह या तो अच्छे से लिया नहीं, कुछ न कुछ पेशेंट में स्कैन टेक्निकली इनसफिशियंट है, तो हम पेशेंट में कोराड्स जो बोलेंगे वह ज़ीरो है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं कोरेड्स है वह एक है, कोरेड्स है वह एक है तो कोविड होने की संभावना है वह सबसे कम है, वेरी लो, क्योंकि ये जो एक हमने देखा है चेंजेस वो नॉर्मल है और वो नॉन इन्फेक्शियस कंडीशन में देखा जाता है। इसी प्रकार कोराड्स अगर टू लिखा है तो इसका मतलब ये है कि जो संभावना है वह लो ही है, नहीं है। टिपिकल ये देखा जाता है अदर देन कोविड डिजीज़ के अंदर। कोराड्स अगर तीन है तो भी हम अनश्योर हैं कि इसको हो सकता है, यह फीचर्स हैं वह कंपेटिबल विद कोविड हो सकते हैं, लेकिन अब और कोई बीमारी के अंदर भी देखे जा सकते हैं, तब हम कोराड्स थ्री देखते हैं।
चौथा इंटरप्रिटेशन हो सकता है जहाँ पे हम कोविड को सस्पिशियस कोविड जैसे चेंजेस हमको मिलते हैं तो हम संभावनाओं को बढ़ाते हैं। पांचवा अगर देखें तो स्कोर में कोराट्स अगर पाँच आ रहा है तो बहुत ज़्यादा संभावना है ये टिपिकल चेंजेस है जो Covid-19 के अंदर हमको मिलते हैं। कोराट्स छः है तो ये बात है वो प्रूवन है, आरटीपीसीआर पॉजिटिव मिलेगा इस इंडिविजुअल के अंदर। तो कहने का मतलब ये है सीटी सीवियरिटी इन्वॉल्वमेंट को बताता है और कोराट्स इस चीज़ को बताता है कि कितना सस्पिशियस और प्रोबेबिलिटी है, मतलब कितनी प्रोबेबिलिटी है कि इस इंडिविजुअल का जो एक्सरे है वो कोविड वाले इंडिविजुअल का एक्सरे है। तो यहाँ पे हम उस पेशेंट के अंदर कोराड्स को देख के इन चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं और वही चीज़ यहाँ पे मेंशन कर रखी है कि कोराड्स अगर वन है तो फाइंडिंग है वह नॉन इन्फेक्शियस डिजीज़ का है, कोराड है वह टू है तो finding consistence with other disease like typical bronchiolitis और ऐसे उनमें देखता है। कोरेड्स है वह थ्री है तो ये इंडिकेट करता है इन्फेक्शन, लेकिन हम श्योर नहीं है कि ये कोविड का इन्फेक्शन है। कोराड अगर चार है तो ये हमको सस्पिशियस करता है कि हो नो पेशेंट के अंदर Covid-19 हो सकता है। और अगर कोराड्स पाँच है इसका मतलब ये बताता है कि इस इंडिविजुअल के अंदर कोरोना है, क्योंकि वह सब बातें जो हमने बोला crazy paving pattern, reverse halo sign, atoll sign, interlobular thickness, air bronchogram, consolidation, ground glass opacity, ये सब ग्राउंड ग्लास ओपेसिटी विद और विदाउट कंसोलिडेशन हम पेशेंट के अंदर देख रहे हैं तो हम बोलते हैं कोरेट्स है वह फाइव है। तो ये हमें ध्यान में रखना है, कोराट्स जो है वह इन चीज़ों को बताता है। तो यहाँ पे मैंने बोला कि साहब एच आर सी टी एक इंपॉर्टेंट इन्वेस्टिगेशन है और इसके आधार पे हम इन चीज़ों को क्या करेंगे साहब इस इंडिविजुअल के अंदर असेस करते हैं। एच आर सी टी के अलावा हम क्या कर सकते हैं तो बच्चों सोनोग्राफी कर सकते हैं आप पेशेंट के अंदर, आप इंडिविजुअल में यूएसजी कर सकते हैं, आप पेशेंट के अंदर यूएसजी करके भी चीज़ों को असेस कर सकते हैं कि भाई क्या चेंजेस हैं वह हुए हैं इंडिविजुअल के अंदर। नेक्स्ट हम जांचें करेंगे जिससे हमको ये समझ में आएगा कि पेशेंट के अंदर जो इवेंट है वह और कितनी खतरनाक है। जैसे आप इस पेशेंट का सीबीसी कराते हैं तो बच्चों सीबीसी है तो पेशेंट के अंदर जो ईएसआर है वह बढ़ा हुआ मिलेगा, पेशेंट के अंदर जो लिम्फोसाइट्स हैं वह कम हो जाएंगी और जितना ज़्यादा लिम्फोसाइट कम है वह न्यूट्रोफिल लिम्फोसाइट रेशो को क्या करेगा, अल्टर्ड करेगा, जो इस बीमारी के प्रोग्नोसिस को पुअर कर सकता है। जो प्लेटलेट्स हैं पेशेंट के अंदर वह प्लेटलेट्स भी कम हो जाती हैं, क्योंकि मैंने आपको बोला था कि साहब कोविड जो है, ये जो वायरस है वह पेशेंट के अंदर एंडोथेलाइटिस करता है, पेशेंट के अंदर मल्टीपल थ्रोम्बाई बनाता है, तो वहाँ पे प्लेटलेट और फाइब्रिन से वह कंज्यूम हो जाती हैं। तो यहाँ पे हमको ध्यान में रखना है ईएसआर बढ़ा हुआ है, जो डेफिनेट बात है इन्फेक्शन को सजेस्ट करता है। लिम्फोसाइट्स है वह कम है और ये जितनी कम होंगी उतना बता रहा है वायरल लोड को और वायरल इन्फेक्शन की लिथैलिटी को। लिम्फोसाइट्स काउंट है वह पेशेंट के अंदर कम हो जाएंगे। प्लेटलेट्स है वो यूटिलाइज बहुत ज़्यादा हो गई हैं और इसके अलावा पॉइसीज है वह भी अफेक्ट होता है, इसलिए पेशेंट के अंदर जो प्लेटलेट्स काउंट है वह क्या है, बहुत कम है। तो ये तो हम देखते हैं नॉर्मल सीबीसी के अंदर। आप कुछ इन्फ्लामेटरी मार्कर्स को भी देखते हैं। ये जो मार्कर हैं वह इन्फ्लामेशन को बताते हैं, तो इनको हम बोलते हैं इन्फ्लामेटरी मार्कर्स। इन्फ्लामेटरी मार्कर्स हैं वह हमें हेल्प करते हैं ये देखने के लिए कि इस पेशेंट के अंदर इन्फ्लामेशन है वह कितना है। जैसे इन्फ्लामेटरी मार्कर्स के अंदर हमने पैथोफिजियोलॉजी में सुना था कि हम पेशेंट में सीआरपी कराते हैं, सी रिएक्टिव प्रोटीन, और ये जो सीआरपी है वो बताएगा साहब इंडिविजुअल के अंदर इन्फ्लामेशन को। इसकी वैल्यू मैंने आपको बोला था हंड्रेड से ज़्यादा है, इसका मतलब पेशेंट है वह सीवियर इन्फ्लामेशन पेशेंट में घटित हो रहा है। इसकी वैल्यू बड़ी इंटरेस्टिंग है। इसके अलावा ईएसआर भी बताता है पेशेंट के अंदर इन्फेक्शियस और इन्फ्लामेटरी कंडीशन को। आप देखते हैं साहब इंटरल्यूकिन सिक्स देखते हैं, इंटरल्यूकिन्स वन देखते हैं, इनकी वैल्यू भी बढ़ी हुई होती है जो इन्फ्लामेशन को सजेस्ट करती है। मोर ओवर वैल्यू की अगर हम बात करें तो हम इस व्यक्ति के अंदर देखते हैं सब एलडीएच के लेवल को, आप देखेंगे फेरेटिन के लेवल को, तो एलडीएच का लेवल है, फेरेटिन का लेवल है, वह भी पेशेंट के अंदर हमको क्या मिलेगा, बढ़ा हुआ मिलेगा। तो ये मार्कर्स हैं जो हमको देखे जाने चाहिए इस इंडिविजुअल में। तो हम क्या करते हैं, जो भी इंडिविजुअल जिसको ये प्रॉब्लम है <coughs> उसके अंदर पीरियोडिकली मॉनिटर करते हैं इन मार्कर्स को, और इन मार्कर्स को पीरियोडिकली मॉनिटर करके आप देखते हैं उस इन्फ्लामेटरी इवेंट को, क्योंकि आपने देखा था साहब पेशेंट के अंदर इन्फ्लामेशन हुआ तो साइटोकाइनिन्स रिलीज हुआ, इंटरल्यूकिन्स रिलीज हुए, इन्फ्लामेशन बहुत ग्रेव हुआ, सिर्स हो जाता है पेशेंट के अंदर, साइटोकाइनिन स्टॉर्म हो जाता है। तो उन सब चीज़ों को असेस करना है, उसकी प्रोबेबिलिटी को, तो आपको इन पैरामीटर को देखना है जो बड़े हुए होते हैं एक पेशेंट को जिसको COVID-19 है। कोगुलोपैथी को अगर आपको देखना है कि पेशेंट के अंदर क्लॉट बन रहे हैं क्या, तो उसके लिए आपको डी डाइमर देखना पड़ेगा। हम पेशेंट के अंदर डी डाइमर का वैल्यू देखते हैं। डी डाइमर की वैल्यू है वो बढ़ी हुई है, इसका मतलब पेशेंट के अंदर कोगुलोपैथी हो रखा है। इसी प्रकार आप पीटीआईएनआर देखते हैं, पीटीआईएनआर भी बताता है पेशेंट के अंदर ब्लीडिंग टेंडेंसी को। जितना पीटीआईएनआर बढ़ा हुआ है उतना ही पेशेंट में कोगुलोपैथी हो रखा है। तो इन वैल्यू को हम देखते हैं। तो डी डाइमर और पीटीआईएनआर जो प्रोथ्रोम्बिन टाइम है और इंटरनेशनलाइज नॉर्मलाइज रेशो है, इनकी वैल्यूज़ को भी ऑब्जर्व किया जाता है पेशेंट के अंदर कोगुलोपैथी को देखने के लिए। जैसे आपने देखा था कि इस इंडिविजुअल के अंदर वेनस थ्रोम्बोएम्बोलिज्म हो सकता है, पेशेंट के अंदर माइक्रोथ्रोम्बाई बन सकती हैं, तो उन सबको देखना है तो आपको इन इन पैरामीटर पे ध्यान देना पड़ेगा। हमको वाइटल ऑर्गन फंक्शन तो नहीं अफेक्ट नहीं हुआ तो हमें पेशेंट में रेनल फंक्शन टेस्ट कराना पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको बोला कि पेशेंट को जब सेप्टिक शॉक होता है तो पेशेंट के अंदर अक्यूट रीनल इंजुरी हो सकता है, तो पेशेंट के अंदर ब्लड यूरिया नाइट्रोजन के वैल्यूज़ को भी देखा जाएगा। लाइकवाइज इंडिविजुअल के अंदर एलएफटी कराएंगे हम। जब आप पेशेंट के अंदर एलएफटी कराएंगे, लिवर फंक्शन टेस्ट को, जहाँ पे एएसटी और एएलटी को देखा जाएगा, ये भी इंडिविजुअल के अंदर बताता है कि वेदर पेशेंट के अंदर लीवर और किडनी अफेक्ट हुआ है या नहीं हुआ है। बहुत बार हम देखते हैं पेशेंट के अंदर बीएनपी देखा जाता है। इसी प्रकार आप ट्रोपोनिन को असेस करते हैं इंडिविजुअल के अंदर, ताकि पेशेंट के अंदर ये कार्डियक मार्कर हैं जो हार्ट की कंडीशन को रिवील करते हैं, तो ये भी हम पेशेंट के अंदर करवाएंगे जिसको ये दिक्कत है। तो यहाँ पे हम कोगुलोपैथी को असेस करने का कोशिश कर रहे हैं, मल्टीपल ऑर्गन के इन्वॉल्वमेंट को असेस करने का कोशिश कर रहे हैं, आप इन्फ्लामेशन को असेस करने का कोशिश कर रहे हैं। आफ्टर ऑल लंग्स का इन्वॉल्वमेंट हो ही चुका है जो हम ऑलरेडी पेशेंट के अंदर देख चुके हैं। आप इंडिविजुअल के अंदर एबीजी कराते हैं बॉस, एबीजी से आपको समझ में आएगा कि पेशेंट के अंदर फेलियर तो नहीं हो रहा है, पेशेंट में एसपीओ2 क्या है, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन क्या है, पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 क्या है, पेशेंट का पीएच क्या है। तो हम देखेंगे पेशेंट में जैसे जैसे फेलियर आएगा वह एसिडोसिस में आएगा, रेस्पिरेटरी फेलियर होगा, तो पेशेंट में ऑक्सीजन सैचुरेशन कम है, CO2 है वह एलिमिनेट नहीं हो रही, पेशेंट के अंदर रेस्पिरेटरी एसिडोसिस हो सकता है। इनिशियली हाइपरवेंटिलेशन का वजह से रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस हो सकता है, लेकिन अंततोगत्वा आप देखेंगे कि इस व्यक्ति के अंदर ये चीज़ हो सकती है। तो ये कुछ इन्वेस्टिगेशंस हैं जो हेल्प करते हैं हमको पेशेंट के अंदर कंडीशन को ज्ञात करने के लिए। तो आपके एग्जाम का सिंपल प्रश्न है कि कंफर्मेटरी टेस्ट कौन सा है, तो आरटीपीसीआर है, सेंसिटिव कौन सा है तो आरटीपीसीआर है, गोल्ड स्टैंडर्ड कौन सा है तो आरटीपीसीआर है। कैसे स्पेसिमेन को ऑब्टेन करते हैं, स्पेसिमेन को ऑब्टेन कैसे करते हैं, तो नेजल और नेजोफेरिंग्स एरिया से हम इसको ऑब्टेन करते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट बात है कि पेशेंट के अंदर लंग्स के इन्वॉल्वमेंट को सजेस्ट करता है, वह इन्वेस्टिगेशन कौन सा है, तो वह है एचआरसीटी। एक्सरे भी करता है, लेकिन एक्सरे से ज़्यादा रेजोल्यूशन कौन देता है साहब, एचआरसीटी। तो एचआरसीटी के अंदर मैंने जो बातें बताई, कोराड्स क्या है, सिटी स्कोर क्या है, वो थोड़ी बहुत बातें आपको ध्यान में रखनी है। बाकी कोगुलोपैथी देखना है, वाइटल ऑर्गन के फंक्शन देखने हैं, इन्फ्लामेटरी मार्कर्स को देखना है, इनकी जो वैल्यूज़ है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये बेसिक जांचें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। मोर एवर हमने देखा साहब इस पेशेंट के अंदर कि कैसे आप सेल्फ टेस्ट कर सकते हैं, तो उसके मेथोडोलॉजी के बारे में भी हमने डिस्कस किया। तो शायद ये जो मेथोडोलॉजी है वह हमको ध्यान में रखनी है इस इंडिविजुअल के अंदर, जिसको हम यूज़ करते हैं इस पर्टिकुलर कंडीशन को कंफर्म करने के लिए कि वेदर पेशेंट को ऐसा है या नहीं है। तो बहुत इजी टू परफॉर्म है, कोई भी इंडिविजुअल बहुत ईजिली कर सकता है। तो ये कुछ इन्वेस्टिगेशन है जो हम पेशेंट के अंदर करते हैं। जब आप इस इन्वेस्टिगेशन को करते हो तो हमें ये मालूम पड़ जाता है कि पेशेंट को COVID-19 है, पॉजिटिव है, पेशेंट का सीटी स्कोर ये है, पेशेंट का सीबीसी इतना है, पेशेंट में इन्फ्लामेटरी मार्कर का वैल्यूज़ ये है, पेशेंट के सिम्टम्स ऐसे हैं। तो उसके आधार पे फिर हम पेशेंट का क्या करते हैं बच्चों, मैनेजमेंट करते हैं। अब मैनेजमेंट के अंदर जो आईसीएमआर की गाइडलाइन है वह पहले से अब चेंज हो चुकी है, तो थोड़े बहुत चेंजेस है जो मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ। तो मैनेजमेंट क्या होगा एक पेशेंट को जिसको COVID-19 है, तो हम उसको जो गाइडलाइन है मैं बता रहा हूँ, लगभग 14 तारीख को आई थी, 14/1, यही अपडेटेड है अभी तो 2022। तो इसके आधार पे हम पेशेंट के अंदर क्या कुछ करते हैं वो मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ। तो हम जनरली जो पेशेंट होता है उसका कंडीशन देखते हैं और कंडीशन के आधार पे हम उसको माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर और थ्रेटनिंग सिनेरियो में क्लासिफाई करते हैं। तो पहले हम देखते हैं कि साहब एक इंडिविजुअल है जिसको माइल्ड कंडीशन है। अब माइल्ड डिजीज समझो कि इसको क्या है, सब माइल्ड डिजीज है, माइल्ड कोविड है, उसके अंदर हम क्या करते हैं। तो माइल्ड कोविड का मतलब ये है कि पेशेंट जो है जिसको अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक का इन्फेक्शन है और उसको फीवर है और उसके अंदर ऐसी कोई फाइंडिंग नहीं है जो ग्रेवनेस को बताती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ वेथ ऐसा कुछ भी नहीं है, ओनली फीवर और यूआरटीआई का फाइंडिंग है, तो उसको हम माइल्ड कोविड बोलते हैं। माइल्ड कोविड के अंदर आईसीएमआर क्या बोलता है, आईसीएमआर के हिसाब से अगर हम देखें तो इस इंडिविजुअल के अंदर पहला इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसको होम आइसोलेशन किया जाएगा, इसको होम में आइसोलेट होना है, अपने स्वयं को दूसरे से पृथक कर लेना है अपने ही घर में। तो इम्पोर्टेंट सलाह यही दी जाती है कि पेशेंट को जिनको यूआरटीआई है, फीवर है और, और कोई रेस्पिरेटरी डिफिकल्टी नहीं है, मतलब उनको ना शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, ना उनका सेचुरेशन है वह फॉल हो रहा है, ना उसके अंदर श्वास की गति बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है, ब्लड प्रेशर उनका नॉर्मल है, तो ऐसे इंडिविजुअल के अंदर हम क्या करते हैं, माइल्ड डिजीज़ बोलते हैं। क्या इसमें सलाह है, क्या इंस्ट्रक्शन है? तो पहला इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन यही है कि सब ऐसे इंडिविजुअल को होम आइसोलेट हो जाना है। ऐसे आप व्यक्ति खुद को खुद के ही घर में दूसरों लोगों से भी पृथक कर लेगा, तो होम आइसोलेशन हो जाना है। और होम में आइसोलेट होके उसको क्या ध्यान रखना है, तो एक तो हैंड हाइजीन का ध्यान में रखना है, हैंड वॉशिंग के बारे में उसको ध्यान देना है।
दूसरा, उसको फिजिकल इंटरेक्शन और फिजिकल डिस्टेंसिंग के बारे में ध्यान रखना है। घर में अलग रहना है, दूसरों से दूर रहना है, हाथ उसको धोते रहना है और घर के अंदर वह मास्क पहनेगा, इंडोर एरिया के अंदर भी वह मास्क पहनेगा। तो सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क है ज़रूरी, दो गज की दूरी, ये सब बातें, हैंड वॉशिंग, तो hand washing, hand hygiene, physical distance, दो गज दूरी, दो गज दूरी, मास्क है ज़रूरी, ये चीज़ वो फॉलो करेगा। और मीनवाइल उसका क्या होना चाहिए, सब उसका हाइड्रेशन मेंटेन होना चाहिए। उसको हम बोलेंगे कि आप ऑप्टिमम फ्लूइड को कंज्यूम करें, कम से कम दो से तीन लीटर पानी आपको पर डे पीना है, हाइड्रेशन मेंटेन होना चाहिए। और मेडिसिन के नाम पे उस व्यक्ति के अंदर हम क्या देंगे, तो हम उस व्यक्ति को एंटी ट्यूसिव देंगे, क्योंकि उसके अंदर ड्राई कफ होगा तो आप इसको एंटी ट्यूसिव देंगे। डेक्सोमिथार्पिन हुआ, आप पेशेंट के अंदर इसका कॉम्बिनेशन वाला मेडिसिन देंगे। आप पेशेंट के अंदर एंटीट्यूसिव के अलावा एंटीपायरेटिक दे दीजिएगा, हम पेशेंट को एंटीपायरेटिक सब्सटेंस देते हैं, ये जनरली पीसीएम देंगे। ये रिसेंट गाइडलाइन के हिसाब से है, मतलब हाइड्रेशन मेंटेन करना है, एंटीट्यूसिव देना है और एंटीपायरेटिक देना है। और ये देके हम क्या करेंगे, हम उस व्यक्ति को सलाह देंगे कि वह मॉनिटर करे। वह मॉनिटर क्या करे, वह मॉनिटर करे साहब अपने टेम्परेचर को, कि साहब उसके अंदर टेम्परेचर कैसा है, है ना। हम देखेंगे वो मॉनिटर करेगा खुद के टेम्परेचर को, उस वह मॉनिटर करेगा एस पी ओ टू को, वह मॉनिटर करेगा श्वास की गति को, और इनको वो मॉनिटर करेगा फाइव डेज तक। अगर उस व्यक्ति को बुखार है वह पाँच दिन से ज़्यादा है, सैचुरेशन है वह फॉल हो रहा है, श्वास की गति बढ़ रही है, तो ऐसे इंडिविजुअल को फिर आगे हम हॉस्पिटलाइज करने के बारे में सोच सकते हैं। लेकिन अगर वह मॉनिटर कर रहा है और देखा कि बुखार है वह तो कम हो रहा है, सैचुरेशन 94 से मेंटेन है, पेशेंट के श्वास की गति में इतना कोई बहुत ज़्यादा इजाफा नहीं आया है, तो ऐसे इंडिविजुअल को हम घर में रहने की ही सलाह देते हैं। उसके बाद रिपीट जब वो जांच करेगा तो उसका जांच है वो नेगेटिव आ सकता है। तो यहाँ पे माइल्ड केस का जो ट्रीटमेंट है वह वो बच्चों मेन क्या हुआ, आइसोलेशन। और आइसोलेशन के दौरान वह एंटीट्यूसिव और कुछ सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट कर रहा है और बाकी हाइड्रेशन को मेंटेन कर रहा है। बेसिक कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर जो है, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर है, उसको वो फॉलो कर रहा है और वह अपने आप को मॉनिटर कर रहा है कि कहीं और ज़्यादा कंडीशन ख़राब तो ना हो। हाँ, इस दौरान अगर उस व्यक्ति के अंदर सैचुरेशन फॉल हो रहा है या ब्रेथलेसनेस हो रहा है या पेशेंट के अंदर फीवर है वह सबसाइड नहीं हो रहा है, या पेशेंट की श्वास की गति बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, पेशेंट पहले से ज़्यादा डिटोरिएट हो रहा है, तो वह पेशेंट है वह इमीडिएट रिक्वायरमेंट चाहता है, उस पेशेंट पे इमीडिएट अटेंशन दिया जाना चाहिए। तो ये बेसिक कंडीशन बता रखा है माइल्ड में कि ऐसा किया जाता है इंडिविजुअल के अंदर। प्री, प्रीवियस के समय के अंदर क्या था, प्रीवियस वाली कंडीशन के अंदर यहाँ पे एजिथ्रो भी दे दिया जाता था, एस सी क्यू एस भी दिया जाता था, पेशेंट के अंदर जिंक देना था, पेशेंट में कैल्शियम देना था, विटामिन डी का बात हो रहा था, विटामिन सी देना होता था। तो ये सब प्रिमिटिव गाइडलाइंस है जहाँ पे trial and errors error base, क्योंकि हम बहुत जल्दी से समझ नहीं पाए कि कोविड है, उसका मैकेनिज्म क्या है, वो कैसे इन्वॉल्व कर रहा है, तो उस गाइडलाइन के हिसाब से ये प्रोटोकॉल था। बट रिसेंट माइल्ड केस के अंदर हम ऐसा ही करते हैं, ऐसा मेंशन है आईसीएमआर का साइट पे। तो ठीक है, ये हम करेंगे इस इंडिविजुअल के अंदर जिसको ये प्रॉब्लम है। फिर बात आती है इसके अलावा अगर पेशेंट है वह मॉडरेट अफेक्ट है, मतलब उस इंडिविजुअल के अंदर आप देखो तो मॉडरेट कब बोला जाएगा, मॉडरेट डिजीज़ के बारे में हम बात कर लेते हैं कि पेशेंट है वो मॉडरेट अफेक्ट है, तो मॉडरेट अगर वह अफेक्ट है तो कब बोला जाएगा कि पेशेंट है वो मॉडरेट अफेक्ट है। तो अगर हम देखें तो पेशेंट के अंदर फीवर है और फीवर के अलावा अगर आप देखो तो उस इंडिविजुअल के अंदर शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो रहा है। आप देख रहे हैं कि साहब पेशेंट को शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, डिस्निया है, इंडिविजुअल के अंदर जो रेस्पिरेटरी रेट है वह चौबीस से ज़्यादा है, 24 से ज़्यादा उस पेशेंट के अंदर क्या है, रेस्पिरेटरी रेट है, और जो सेचुरेशन है वह 94 से कम है, सेचुरेशन फॉल हो रहा है वह 94 से कम है। तो मैं बोल रहा हूँ saturation is less than 94 percent, respiratory rate is more than 24 percent and even patient is having dyspnoea and patient is having fever. तो ऐसा अगर हमारा क्लाइंट है तो उसको हम बोलेंगे कि साहब उसको मॉडरेट डिजीज़ है। मॉडरेट डिजीज़ में क्या करेंगे, तो पहला इंस्ट्रक्शन है वह ये है कि इस व्यक्ति, यह व्यक्ति एंटाइटल है, इसको एडमिट किया जाना चाहिए वार्ड के अंदर, और वार्ड के अंदर एडमिट करके उसके अंदर निम्नलिखित चीज़ें की जा सकती हैं। अब ये जो निम्नलिखित चीज़ें हैं उनमें क्या होगा, तो पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि साहब इस इंडिविजुअल के अंदर एस पी ओ टू को मॉनिटर किया जाएगा। ऐसे इंडिविजुअल के अंदर क्या किया जाएगा, एस पी ओ टू की मॉनिटरिंग की जाएगी। दूसरी बात है कि पेशेंट का रिक्वायरमेंट के हिसाब से ऑक्सीजन देनी दी जानी चाहिए, क्योंकि उसका सेचुरेशन है वह 94 से कम है, तो उस इंडिविजुअल के अंदर ऑक्सीजन थेरेपी रेंडर की जाती है। ऑक्सीजन थेरेपी के लिए नॉन रिब्रीदर मास्क को यूज़ किया जा सकता है पेशेंट के अंदर।
और इंडिविजुअल के अंदर अवेक प्रोनिंग के बारे में बताया जाता है। हम उसको बोलते हैं कि साहब awake proning position, awake proning, जागी हुई अवस्था के अंदर प्रोनिंग पोस्चर में पेशेंट को सोना है, ऐसा इंकरेजमेंट हम पेशेंट को देते हैं। ऐसा हम इंडिविजुअल के अंदर क्या करते हैं, इंकरेजमेंट देते हैं इस इंडिविजुअल के अंदर। तो मॉडरेट डिजीज़ कब बोलेंगे, तो मैंने बोला कि अगर फीवर है वो मेंटेन है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो रहा है, डिस्निया हो रहा है, पेशेंट में चौबीस से ज़्यादा टेकिपनिया है, सेचुरेशन है वो 94 से कम है, तो ये जो इंडिविजुअल है उसको मॉडरेट डिजीज़ है। ऐसे व्यक्ति को वार्ड में एडमिट किया जाएगा और वार्ड में एडमिट करके उसके अंदर सेचुरेशन देखा जाएगा, उसको ऑक्सीजन दिया जाएगा और उसको एडवाइस किया जाएगा कि आप अवेक प्रोनिंग पोस्चर को अज्यूम करें, जागे हुए आप प्रोन पोस्चर में सोएं, ऐसा इंकरेजमेंट हम उसको देते हैं इस इंडिविजुअल के अंदर। और मेडिकेशन क्या दी जाती है, सब मेडिकेशन के अंदर हम ऐसे व्यक्ति में मिथाइल प्रेडनिसोलोन देते हैं। हम ऐसे इंडिविजुअल के अंदर इंजेक्शन मिथाइल प्रेडनिसोलोन देते हैं, मेड्रोल। आप पेशेंट को इंजेक्शन मेड्रोल देते हैं 0.5 से 1 mg पर किलोग्राम बॉडी वेट के हिसाब से देते हैं। और ये जो मेड्रोल है वह दिया जाएगा अगले पाँच से दस दिन तक। और मेड्रोल के अलावा हम क्या दे सकते हैं, मिथाइल प्रेडनिसोलोन के अलावा तो डेक्सामिथाजोन दे सकते हैं। तो ज़्यादातर मेड्रोल ही चला था, डेक्सामिथाजोन भी दे सकते हैं, ये भी स्टीरोइड है। तो हम पेशेंट के अंदर स्टीरोइड देते हैं। स्टीरोइड से क्या होगा, जो ओवरऑल इन्फ्लामेशन हो रहा है, इन्फ्लामेटरी इवेंट्स हो रही है, वह सबसाइड होएगी। क्योंकि हमारे लिए यहाँ पे जो कंसर्न है वह अलग है। आपने जैसे पढ़ा था कि इन वायरस जो है वह बॉडी में जाता है, रिसेप्टर से बाइंड होता है, सेल्यूलर मशीनरी यूज़ करता है, वायरल है वह रेप्लिकेट होता है, अपनी कॉपीज़ को बढ़ाता है, फिर अगल बगल के स्ट्रक्चर को डैमेज करता है, फिर आप देखते हो इन्फ्लामेटरी सब्सटेंस रिलीज होते हैं। मतलब ये इन्फ्लामेशन को कम करना है। आप अगर स्टेज को पूरी अगर जानते हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सी मेडिसिन का रोल कहाँ पे होना चाहिए। जब रेप्लिकेशन रोकना है तो एंटीवायरल देना चाहिए, इन्फ्लामेशन को कम करना है तो स्टीरोइड्स देने चाहिए, जब कोगुलोपैथी होने वाली है एंटीकोगुलेंट देना चाहिए। तो ये जो कोविड का जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को अगर समझते हो तो हमको समझ में आएगा कि कौन सी मेडिसिन का रोल कौन सा डे में कितना क्या कुछ हो सकता है। जैसे मैंने यहाँ बोला कि पेशेंट के अंदर अगर ऐसे मैनिफेस्टेशन आ रहे हैं तो आप उस इन्फ्लामेशन को कम करने के लिए इंडिविजुअल में मेड्रोल यूज़ करते हैं या डेक्सामेथाजोन यूज़ करते हैं। मतलब हम उस व्यक्ति के अंदर स्टीरोइड्स देते हैं और ये जो स्टीरोइड्स है वह इंडिविजुअल के अंदर इन चीज़ों को एड्रेस करने के लिए यूज़ होता है। स्टीरोइड्स के अलावा क्या करेंगे, तो स्टीरोइड्स के अलावा हम उस व्यक्ति के अंदर एंटीकोगुलेंट देते हैं।
उस व्यक्ति के अंदर हमको एंटीकोगुलेंट देना चाहिए। इस व्यक्ति के अंदर एंटीकोगुलेंट के अंदर अगर आप देखें तो अनफ्रैक्शन हेपेरिन, एनॉक्सेपेरिन आप सुने होंगे नाम, जिसकी प्रीफिल्ड सिरिंज आती है, एनॉक्सेपेरिन, हम अनफ्रैक्शन हेपेरिन देते हैं, एनॉक्सेपेरिन देते हैं 0.5 mg पर केजी पर डे के हिसाब से हम उस व्यक्ति को एनॉक्सेपेरिन सबक्यूटेनियस एडमिनिस्टर्ड करते हैं ताकि इस व्यक्ति के अंदर कोई कोगुलोपैथी वाली इवेंट ना हो। तो ये हमको मेडिकल मैनेजमेंट में देखना है। इसके अलावा पेशेंट के कंडीशन के हिसाब से ये जजमेंट हो सकता है कि इस व्यक्ति के अंदर रेमडेसिविर दिया जाए, नहीं दिया जाए। तो यहाँ पे मैं इसके अलावा तीसरा मेडिसिन पहले मेंशन कर लेता हूँ, एंटीबायोटिक्स। एंटीबायोटिक्स पेशेंट में दी जा सकती है। जब पेशेंट मॉडरेटली अफेक्टेड है तो हम एंटीबायोटिक देते हैं। पिपरासिलिन टेजाबेक्टम का कॉम्बिनेशन पेप्टाज जिसको बोलते हैं, साढ़े चार ग्राम, वो हम पेशेंट के अंदर देख सकते हैं। आप मेरोपेनम पेशेंट को एडमिनिस्टर्ड कर सकते हैं। तो मेरोपेनम हुआ, पेप्टाज हुआ, इनको पेशेंट के अंदर दिया जा सकता है इस पर्टिकुलर फेज में। अब आगे क्या देना है वह डिपेंड करता है कि क्या यहाँ पे कुछ एंटीवायरल देने हैं, नहीं देने हैं, वह जजमेंट हो सकता है। तो मैं यहाँ पे मेंशन नहीं करता हूँ, उनको मैं आगे वाला स्लाइड में मेंशन कर दूंगा कि इन इंडिविजुअल के अंदर इसके अलावा डिपेंड करता है कंडीशन का हिसाब से कि हम एंटीवायरल सब्सटेंस दें या ना दें। एंटीवायरल्स हम पेशेंट में रेमडेसिविर यूज़ करते हैं साहब, रिटोनावीर यूज़ करते हैं, तो ये सब्सटेंस है वह पेशेंट के अंदर एडमिनिस्टर्ड किए जा सकते हैं। तो ये बेसिक बात है जो मॉडरेट केस में की जाएगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है मॉडरेट केस को मॉनिटर करना। मॉडरेट केस को हम कैसे मॉनिटर करेंगे, क्या मॉनिटरिंग करनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है वार्ड के अंदर। मॉनिटरिंग की अगर बात आती है तो मॉनिटरिंग के अंदर हमको देखना है पेशेंट का रेस्पिरेटरी रेट को, बहुत इंपॉर्टेंट है रेस्पिरेटरी रेट, पेशेंट का हार्ट रेट, पेशेंट के ब्लड प्रेशर को, पेशेंट में एस पी ओ टू को, पेशेंट के टेम्परेचर को, और इसी को सिंपल भाषा में बोलते हैं वाइटल साइन, जो नर्सिंग ऑफिसर करता है। Heart rate, respiratory rate more than 24 है, सिग्निफिकेंट है बॉस। हार्ट रेट है वह मोर देन 120 है, सिग्निफिकेंट है। ब्लड प्रेशर है वह फॉल हो रहा है, सिग्निफिकेंट है। सैचुरेशन है वह 94 से कम हो रहा है, सिग्निफिकेंट है। फीवर है वह मेंटेन है, तो ये सिग्निफिकेंट चेंजेस है। तो हम इसको मॉनिटर करते हैं। ये सिग्निफिकेंट, ये चेंजेस बताएंगे पेशेंट के डिटोरिएशन के बारे में। आप मॉनिटरिंग इसके अलावा क्या करते हैं, तो ये तो वाइटल पैरामीटर्स हो गए। वाइटल पैरामीटर के अलावा हम उस पेशेंट के अंदर चेस्ट एक्सरे और एचआरसीटी जो एक बार हो चुका है अगर हमको लग रहा है तो उसको वैसे दोबारा करने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर हमको ऐसा लग रहा है कि साहब इस पेशेंट में कंडीशन पहले से ज़्यादा डिटोरिएट हो रही है, तो अगर हमको वर्स लग रही है पेशेंट का कंडीशन, तो उस वर्सनिंग कंडीशन के अंदर आप उसका एचआरसीटी या एक्सरे को वापस करवा सकते हैं। हम उस व्यक्ति के अंदर एचआरसीटी के अलावा बेसिक पैरामीटर को मॉनिटर करते रहेंगे, जैसे सी रिएक्टिव प्रोटीन का क्या स्तर है, डी डाइमर क्या है, उनको हमको मॉनिटर करना है, सीआरपी क्या है, डी डाइमर क्या है, रैंडम ब्लड शुगर क्या है पेशेंट का, उनको हर दो से तीन दिन के अंदर आपको करवाते रहना है। मतलब हर दो दिन बाद या तीन दिन बाद सीआरपी, डी डाइमर और आरबीएस को तो देखना ही है। और आप पेशेंट के अंदर सीबीसी है, पेशेंट के अंदर आरएफटी है, पेशेंट के अंदर एलएफटी है, तो आरएफटी एलएफटी को हर एक या दो दिन के अंदर जांचें करवानी है। तो एलएफटी, आरएफटी, सीबीसी है वह हर दूसरे दिन होगा। सीआरपी, डी डाइमर, आरबीएस है वो आईसीएमआर ने बोला कि हर तीसरे दिन होगा। चेस्ट एक्सरे और एचआरसीटी तभी आपको वापस करवाना है जब आपको ऐसा लगता है कि पेशेंट का कंडीशन है वह पहले से ज़्यादा डिटोरिएट हो रहा है, तो ऐसा कंडीशन के अंदर हम उस इंडिविजुअल के अंदर एचआरसीटी करवा सकते हैं, अदरवाइज ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। तो ऐसा करके हम पेशेंट को मॉनिटर करते हैं, आइदर पेशेंट डिटोरिएट होगा या पेशेंट सही हो जाएगा। अगर सही हो जाएगा तो अच्छी बात है, अगर डिटोरिएट होता है तो ये हमारे लिए सीवियर कोविड बोला जाएगा। तो सीवियर कोविड कब बोलेंगे? बहुत सीवियर कोविड तब बोलेंगे जब कोई पेशेंट है जिसको COVID-19 है, उसका रेस्पिरेटरी रेट जो है वह तीस से ज़्यादा है, रेस्पिरेटरी रेट है वह क्या है, मोर देन थर्टी है, जो सेचुरेशन है वह फॉल हो रहा है साहब, और वो फॉल हो रहा है और लेस देन नाइन्टी परसेंट है। मैंने आपको बताया था पहले जब क्लासिफिकेशन बोला था कि सीआरपी की वैल्यू है वह सौ से ज़्यादा है, डी डाइमर है वह डी अरेंज है, और पेशेंट के अंदर वो वाइटल पैरामीटर है वह सब अफेक्टेड है। तो पेशेंट में बेसिक बात देखें तो डिटोरिएशन है वो बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे इन्फ्लामेशन है, सिस्टमिक इन्फ्लामेशन का फाइंडिंग आ रहा है, इंडिविजुअल में कोगुलोपैथी का फाइंडिंग आ रहा होगा, पेशेंट के अंदर एस I R S का फाइंडिंग आ रहा है, पेशेंट में ए आर डी एस का फाइंडिंग आ रहा है, इंडिविजुअल में एम ओ डी एस का फाइंडिंग आ रहा है, बट अब डिटोरिएशन बहुत ज़्यादा है, तब जाके हम बोलते हैं पेशेंट है उसको सीवियर कोविड है। तो बेसिक अगर देखा जाए तो आप पेशेंट में रेस्पिरेटरी रेट, सेचुरेशन को, पाए जाने वाले साइन सिम्टम्स को देखते हैं तो उसके आधार पे उसकी सीवियरिटी को हम डिसाइड करते हैं। जैसे ये लगता है कि पेशेंट है वह सीवियर केस से बिलोंग करता है, तो ऐसे पेशेंट को आईसीयू या एचडीयू के अंदर क्या किया जाएगा साहब, एडमिट किया जाएगा।
तो ऐसे पेशेंट को आईसीयू या एचडीयू में एडमिट किया जाएगा। अब वहाँ पे मेजर्स क्या लिए जाएंगे? बॉस मेजर्स की बात की जाए तो पहला इंपॉर्टेंट बात यह है कि ऐसे व्यक्ति को हम रेस्पिरेटरी सपोर्ट देंगे। क्या देंगे भाई? रेस्पिरेटरी सपोर्ट। आप ऐसे इंडिविजुअल को रेस्पिरेटरी सपोर्ट देंगे। रेस्पिरेटरी सपोर्ट ऐसे इंडिविजुअल को कैसे दिया जाएगा? तो नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर यूज़ किया जा सकता है। पेशेंट के अंदर हाई फ्लो नेज़ल कैनुला को यूज़ किया जा सकता है और इससे अगर नहीं मेंटेन होता है तो इंडिविजुअल को इंटूबेट किया जाएगा। पेशेंट के अंदर एंडोट्रेकियल ट्यूब डाली जा सकती है, इन्वेसिव वेंटिलेटर के बारे में सोचा जा सकता है। तो यहाँ पे सिंपल सा बात है, रेस्पिरेटरी सपोर्ट यूज़ होगा बॉस। रेस्पिरेटरी सपोर्ट पेशेंट का कंडीशन के हिसाब से होगा। हम नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर यूज़ कर सकते हैं, बाईपेप यूज़ कर सकते हैं। आप पेशेंट के अंदर high flow nasal cannula, high flow nasal cannula को यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरत पड़े तो पेशेंट को इंटूबेट किया जा सकता है। तो ये तो पहला स्ट्रेटजीज है जो आप इस इंडिविजुअल के अंदर करेंगे। इसके अलावा मेडिकल मैनेजमेंट में क्या होगा बॉस? मेडिकल मैनेजमेंट के अंदर हम उस व्यक्ति के अंदर स्टीरॉइड्स देंगे। स्टीरॉइड्स की डोज है वो पहले से ज़्यादा होगी। स्पेशली अगर हम देखें तो पेशेंट के अंदर मिथाइल प्रेडनिसोलोन या मेड्रोल देंगे और ये जो मिथाइल प्रेडनिसोलोन या मेड्रोल है उसकी डोज होगी एक से दो M G, one to two M G per K G I V देना है, दो डिवाइडेड डोज में देना है, दो डिवाइडेड डोज में देना है और पाँच से दस दिन तक देना है। Five to ten days IV चलेगा मेड्रोल। और मेड्रोल नहीं है तो आप पेशेंट में डेक्सामिथाजोन यूज़ कर सकते हैं। तो पेशेंट के अंदर मेड्रोल या डेक्सामिथाजोन स्टीरोइड दिया जाएगा ताकि पेशेंट के अंदर साइटोकाइनिन स्टॉर्म, पेशेंट के अंदर सिस्टमिक इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स, ये सब कम हो जाए। मेड्रोल के अलावा अगर आप देखेंगे तो हम उस इंडिविजुअल के अंदर बाकी मेडिसिन है वह यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप पेशेंट के अंदर एंटीवायरल सब्सटेंस देते हैं, एंटीबायोटिक्स देते हैं, तो मैं मेंशन कर देता हूँ पेशेंट के अंदर सेकेंडरी इन्फेक्शन और इनके लिए आप एंटीबायोटिक्स देते हैं, जहाँ पे मेरोपेनम हो सकता है, पेप्टाज हो सकता है, पिपरासिलिन टेजोबैक्टम, पेप्टाज है, मेरोपेनम है, इनको हम यूज़ करते हैं। एंटीबायोटिक के अलावा अगर आप देखें इंडिविजुअल के अंदर तो एंटीवायरल सब्सटेंस देंगे। हम पेशेंट के अंदर एंटीवायरल सब्सटेंस दे सकते हैं। एंटीवायरल के अंदर अगर आप देखें रेमडेसिविर दिया जाएगा पेशेंट के अंदर और इसका डिमांड आपने देखा था बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। रेमडेसिविर, रेमडेसिविर हम पेशेंट के अंदर देंगे। रेमडेसिविर जो होएगा वो पहला जो उसका डोज दिया जाएगा वो 200 mg का दिया जाएगा, 200 mg IV, 200 mg IV उसका जो फर्स्ट डोज होगा। और उसका जो सब्सिक्वेंट डोज होगा सेकंड से लगा के फिफ्थ तक वह 100 mg दिया जाएगा। तो उसके बाद हम 100 mg IV next 4 day देना है। हम पेशेंट के अंदर रेमडेसिविर यूज़ करते हैं। इंटरल्यूकिन्स जो है उसके रिस्पॉन्स को एड्रेस करने के लिए I L six के लिए अब क्या करेंगे तो इंटरल्यूकिन इम्यूनोमॉड्यूलेटर्स देते हैं और जो दवाई हम देते हैं उस दवाई का नाम है साहब टेक्लिजुमैब। आप बोलेंगे टेसिलीजुमैब। टोसिलिजुमैब जो है ये एंटीवायरल है, मैंने आपको बोला था आरडीआरपी पैथोफिजियोलॉजी में हम देखे थे, उस एरिया के अंदर ये अफेक्ट करता है, जिसका वजह से जो S S R A R N A है, सिंगल स्ट्रैंडेड आर एन ए है, उसका जो रेप्लिकेशन है वह क्या होगा, प्रभावित होगा। टेक्लिजुमैब जो है, टोसिलिजुमैब जो है, उसको हम एडमिनिस्टर्ड करते हैं तो ये जो मेडिसिन है वह क्या करती है साहब, जो इंटरल्यूकिन्स होते हैं I L six, patient के अंदर जो I L six है उसके रिस्पॉन्स को अफेक्ट करता है, I L six को अफेक्ट करता है। इसकी जो डोज है वह है 4 से 6 M G पर के जी, hundred M L N S में देना है आपको, और ये जाना चाहिए 1 घंटे के अंदर। तो I L six के पाथवे को इन-, इनहिबिट करना है तो टोसिलिजुमैब दिया जाएगा इंडिविजुअल के अंदर। ये I L six के रिस्पॉन्स को, पाथवे को अफेक्ट करता है, जिससे इन्फ्लामेशन है वो और कम होगा। 4 से 6 एम जी पर के जी दिया जाता है hundred M L N S के अंदर 1 घंटे में। आप पेशेंट के अंदर यूज़ कर सकते हैं और पदार्थ जिसको हम बोलते हैं जैक इनिबिटर। आप बोलेंगे साहब इंडिविजुअल के अंदर यूज़ होगा जैक इनिबिटर, जैक इनिबिटर।
जैक इनहिबिटर जिसको हम बोलते हैं Janus kinase inhibitor, Janus kinase inhibitor. कुछ दवाइयाँ आती हैं जैसे हम बोलते हैं baricitinib, baricitinib, B A R I C I N I B, ये हम यूज़ करते हैं। बाकी पेशेंट को अगर रिक्वायरमेंट है तो ऐसे इंडिविजुअल को हम मैकेनिकल वेंटिलेटर पे प्लेस करेंगे इंटूबेट करके। तो ये नेक्स्ट ऑप्शन है कि पेशेंट को मैकेनिकल वेंटिलेटर पे प्लेस किया जाएगा जो सीवियरली डिजीज्ड है। और मैकेनिकल वेंटिलर्स वेंटिलेटर पे जब पे देंगे तो जो मोड होगा वह पीप होगा, हाई पीप पे रखेंगे हम उस पेशेंट को। 10 सेंटीमीटर एच टू ओ प्रेशर होगा। इंडिविजुअल में टाइडल वॉल्यूम जो होगा वह 4 से 8 एम एल पर केजी के हिसाब से हम सेट करेंगे। और कुछ एरिया में एडवोकेसी की जाती है ई सी एम ओ की, extra corporeal membranous oxygenation, extra corporeal membranous oxygenation, extra corporeal membranous oxygenation, जहाँ पे एक डिवाइस होती है, वह डिवाइस है वह ऑक्सीजनेशन का काम करती है जो ह्यूमन बॉडी के बाहर होती है। ह्यूमन बॉडी के बाहर है तो इसको एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल बोला जाता है। मेम्ब्रेनस ऑक्सीजनेशन मतलब वह ऑक्सीजनेशन का काम करती है। तो ये कुछ मेथोडोलॉजीज हैं, ये कुछ ट्रीटमेंट के पार्ट हैं जो किए जाएंगे इस पेशेंट के अंदर जिसको ये प्रॉब्लम है। तो जब सीवियर अफेक्ट है, मॉडरेट टू सीवियर, तो पेशेंट के अंदर ये ऑप्शन हो सकते हैं कि आप पेशेंट को स्टेरॉइड दें, आप पेशेंट के अंदर एंटीबायोटिक्स दें, आप इंडिविजुअल के अंदर एंटीकोगुलेंट्स दें, रेस्पिरेटरी सपोर्ट दें, आप इंडिविजुअल के अंदर मैकेनिकल वेंटिलेटर पे प्लेस कर सकते हैं, ई सी एम ओ को यूज़ कर सकते हैं। तो ये सीवियर कंडीशन में किए जाने वाले ऑप्शंस हैं जो हमको ध्यान में रखने हैं।
अब हम देखते हैं साहब, ये मैनेजमेंट हो गया। तो being as a nursing officer हमारा काम है कि ऐसे पेशेंट में आईसीयू में केयर देना और हमको कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को फॉलो करते हुए, पीपीई को यूज़ करते हुए, बेसिक प्रोटोकॉल को समझते हुए मेडिकेशन एडमिनिस्ट्रेशन करना है, आईसीयू वाले पेशेंट की केयर करना है, वाइटल पैरामीटर को ऑब्जर्व करना है, लैब पैरामीटर को ऑब्जर्व करना है, पेशेंट के अंदर डिटोरिएशन को समझना है। तो ये बेसिक बातें हैं जो मैनेजमेंट के बारे में आपको ध्यान में होनी चाहिए, हम करते हैं इस पेशेंट के अंदर। अब आती है बात कि कौन-कौन सी ऐसी कॉम्प्लिकेशंस हैं जो इस व्यक्ति को हो सकती हैं जिसको ये प्रॉब्लम है। आप बोलेंगे बच्चों कॉम्प्लिकेशंस ऑफ COVID-19, होने को COVID-19 का बहुत सारा कॉम्प्लिकेशन है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे हम मेंशन करते हैं कि क्या कुछ ऐसी कॉम्प्लिकेशंस हैं जो किसी इंडिविजुअल के अंदर हो सकती है जिसको COVID-19 है। तो पेशेंट के अंदर हो सकता है रेस्पिरेटरी फेलियर। आप देखेंगे पेशेंट के अंदर रेस्पिरेटरी फेलियर हो सकता है। डेफिनेट बात है कि ये जो इंडिविजुअल है इसके अंदर ARDS हो रहा है साहब, और उसका वजह से पेशेंट के अंदर रेस्पिरेटरी फेलियर हो सकता है। ARDS क्या है? नॉन कार्डियक पल्मोनरी एडिमा है, जहाँ पे पेशेंट के अंदर डिफ्यूजन वेंटिलेशन अफेक्ट होगा। पेशेंट में और क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकता है बच्चे? तो सेप्टिक शॉक हो सकता है। हमने पढ़ा है सेप्टिक शॉक पेशेंट के अंदर देखा जा सकता है। इंडिविजुअल के अंदर सिस्टमिक इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स सिंड्रोम हो सकता है। आप ऑब्जर्व करेंगे, आप ऑब्जर्व करेंगे पेशेंट में सीर्स है। सीर्स के अलावा अगर आप, अगर आप देखें इस व्यक्ति के अंदर तो मल्टी ऑर्गन डिसफंक्शन सिंड्रोम हो सकता है। Multi organ dysfunction syndrome patient में देखा जाए तो इस इंडिविजुअल के अंदर घटनाएँ हो सकती है जिसको वेनस थ्रोम्बोएम्बोलिज्म बोलते हैं, जिसको थ्रोम्बो एम्बोलिक इवेंट बोलते हैं। तो थ्रोम्बो एम्बोलिक इवेंट हो सकती है और थ्रोम्बो एम्बोलिक इवेंट होगी तो पेशेंट के अंदर इस्चेमिक स्ट्रोक हो सकता है। इस व्यक्ति के अंदर क्या हो सकता है बच्चों? इस्चेमिक स्ट्रोक हो सकता है। तो रेस्पिरेटरी फेलियर होगा पेशेंट में, हो सकता है अक्यूट फेज में, और ये मोर्टेलिटी का कॉज होता है। ARDS इसका वजह होता है, सेप्टिक शॉक हो सकता है, सिस्टमिक इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स होगा, मल्टीपल ऑर्गन डिसफंक्शन होगा। ये सब पैथोफिजियोलॉजी के अंदर ऑलरेडी मैंने प्रीवियस सेशन में जो क्लास ली थी इसके पहले के मॉड्यूल्स में हमने इसको डिस्कस किया है। मल्टी ऑर्गन डिसफंक्शन सिंड्रोम हो सकता है, वेनस थ्रोम्बोएम्बोलिज्म हो सकता है। ये थ्रोम्बाई कहीं पे भी जा सकती है, ब्रेन में जाएगा तो ब्रेन अटैक होगा, हार्ट में जाएगा तो क्या होगा, हार्ट अटैक होगा। हार्ट अटैक हो सकता है पेशेंट के अंदर। और बच्चों के अंदर हम एक इंपॉर्टेंट चीज़ देख रहे हैं जिसको मिस सी बोलते हैं। पेशेंट के अंदर हम क्या देखेंगे तो multi system, multi system inflammatory response, multi system inflammatory response in children, multi system inflammatory response in childrens. इस कोविड का वजह से जो इम्यून रिस्पॉन्स हो रहा है वह उस बच्चों के अंदर मल्टीपल सिस्टम में इन्फ्लामेशन को कॉज करता है, तो उसको बोलते हैं मिस सी। 21 साल से जो छोटे बच्चे हैं उनके अंदर हम ये इम्पोर्टेंट आउटकम देख रहे हैं। होने को पेशेंट के अंदर क्या हो सकता है, पेशेंट के अंदर देखा जाए तो आईएचडी हो सकता है, सीसीएफ हो सकता है, पेशेंट में एकेआई हो सकता है और पोस्ट अक्यूट कोविड हो सकता है, पोस्ट अक्यूट Covid-19 हो सकता है और पेशेंट के अंदर पोस्ट कोविड डिप्रेशन हो सकता है। ये सब चीज़ें हम एक्सपेक्ट करते हैं इस इंडिविजुअल के अंदर होने वाली है जिसको ये प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे देखा जाए कॉम्प्लिकेशन रेस्पिरेटरी फेलियर है, इंडिविजुअल के अंदर एआरडीएस हो सकता है, सेप्टिक शॉक हो सकता है, सीर्स हो सकता है, मोर्स हो सकता है, थ्रोम्बोएम्बोलिज्म हो सकता है। हम देखेंगे इंडिविजुअल के अंदर multi system inflammatory response in children हो सकता है, आईएचडी। इन सब का वजह भी मैं बता देता हूँ क्या क्या क्यों क्यों हुआ है। तो मैंने बोला कि बेटा रेस्पिरेटरी फेलियर तो इसलिए हुआ है क्योंकि type one type two pneumocyte damage हो गई, पेशेंट के अंदर न्यूमोसाइट डैमेज हो गई, पेशेंट के अंदर पल्मोनरी एडिमा हो रखा है, पेशेंट की एल्वियोलाई कोलैप्स हो रखी है, तो सीधा सा बात है उस व्यक्ति के अंदर रेस्पिरेटरी फेलियर हो सकता है, डिफ्यूजन वेंटिलेशन अफेक्ट होगा। एआरडीएस का वजह यह है कि ये जो इन्फ्लामेटरी सब्सटेंस है उन्होंने वस्कुलर परमेबिलिटी को इतना ज़्यादा बढ़ा दिया कि पेशेंट के अंदर इंटरस्टिशियल एडिमा होने लगा, पेशेंट में पल्मोनरी एडिमा होने लगा, तो उसी को हमने एआरडीएस बोला। वही इन्फ्लामेटरी सब्सटेंस है वो सिस्टमिक वस्कुलर चैनल को अगर अफेक्ट करते हैं तो पेशेंट के अंदर सिस्टमिक वेजोडाइलेशन हो जाएगा, और जब पेशेंट में सिस्टमिक वेजोडाइलेशन हो जाएगा तो पेशेंट में शॉक हो जाएगा। वही सीर्स का वजह है, और उसी का वजह से जब पेशेंट में शॉक होगा तो उसके जो वाइटल ऑर्गन है वह क्या होंगे, अफेक्ट हो सकते हैं, तो मल्टीपल ऑर्गन डिसफंक्शन सिंड्रोम हो सकता है। जो इंडिविजुअल के अंदर एंडोथेलाइटिस होता है, मतलब इन्फ्लामेशन होता है, एंडोथेलियम अफेक्ट होती है, पेशेंट में एंडोथेलाइटिस होता है, तो उस एंडोथेलियम को रिपेयर करने के लिए प्लेटलेट्स और फाइब्रिन से वो सिस्टमिक वस्कुलर चैनल में डिपॉजिट होने लगते हैं, तो वह थ्रोम्बोएम्बोलिक इवेंट को कॉज कर सकते हैं, और उसका वजह से ब्रेन है, हार्ट है, किडनी है, ये एरिया अफेक्ट हो सकते हैं। जो इन्फ्लामेटरी सब्सटेंस है वो बच्चों के मल्टीपल सिस्टम को अफेक्ट करते हैं, तो उसको बोलते हैं मल्टीपल सिस्टम इन्फ्लामेटरी Multi system inflammatory response in children. तो multi system inflammatory response in children है, वह एक इंपॉर्टेंट आउटकम है जो हम बच्चों में देखते हैं। आईएचडी हो सकता है क्योंकि थ्रोम्बोएम्बोलिज्म हो रहा है, इवन पेशेंट के अंदर साइटोकाइनिन है वो मायोकार्डाइटिस कर देते हैं पेशेंट में, उसका वजह से कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर भी हो सकता है। एकेआई हो सकता है, इन्फ्लामेटरी सब्सटेंस का वजह से भी हो सकता है, पेशेंट के अंदर शॉक का वजह से भी हो सकता है। फिर से उस पेशेंट के अंदर कोविड हो सकता है और डिप्रेशन भी हो सकता है। तो ये कॉम्प्लिकेशंस हैं जो देखी जा सकती है एक इंडिविजुअल को जिसको Covid-19 है। तो हमको ये कॉम्प्लिकेशन भी ध्यान में रखनी है। माइल्ड मॉडरेट सीवियर केसेस के अंदर क्या कुछ कर सकते हैं उसके बारे में भी आपको देखना है। और इसके अलावा हम देखते हैं कि हम कोविड के प्रिवेंशन के लिए क्या कर सकते हैं। प्रिवेंशन के लिए बच्चों बहुत सारी बातें हैं जिनमें हैंड वॉशिंग आता है, काफ एटिकेट्स की बात आती है, आपको भीड़ से बचना है, आपको कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को फॉलो करना है। तो हम यहाँ पे एक शब्द यूज़ करते हैं कि फॉर प्रिवेंशन ऑफ कोविड क्या किया जा सकता है। प्रिवेंशन का सीधा है कि कम्युनिकेबल डिजीज़ है तो हम बचने के लिए क्या कर सकते हैं या कोविड के स्प्रेड को कैसे रोक सकते हैं, कोविड के ट्रांसमिशन को कैसे रोक सकते हैं। तो इसके लिए हमको क्या करना है, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर। बहुत बार बोलता है कि कोविड, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को फॉलो करना है। कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर में क्या है, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर के अंदर बेसिक बात है कि हमको हैंड हाइजीन ध्यान में रखना है, हमें हैंड वॉशिंग करना है, सोप से करना है, सैनिटाइज़र को यूज़ करना है, हमें आ, इसके अलावा सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है, हमें मास्क पहनना है, हमें भीड़ वाले जगह पे नहीं जाना है। तो यही बेसिक बातें यहाँ पे बता रखी हैं। जैसे आपके लिए मेंशन भी है हैंड हाइजीन और हैंड वॉशिंग। कम से कम 20 सेकेंड तक हमको 6 या 7 जो भी स्टेप आप फॉलो करते हो हैंड वॉशिंग की, उसको फॉलो करते हुए हैंड वॉश करना है। मिनिमम 20 सेकंड और उससे ज़्यादा। सोप को नहीं नहलाना है, आपको हाथों को धोना है, बात ये ध्यान में रखना है। तो हैंड वॉशिंग एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। हैंड वॉशिंग के अलावा आप यूज़ कर सकते हैं अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइज़र। जो सैनिटाइज़र जिसमें 60% से ज़्यादा अल्कोहल है, ऐसे सैनिटाइज़र को हम यूज़ करते हैं तो उससे भी कंटामिनेशन होने की संभावना कम हो जाती है। हमें बार-बार हमारा जो टी पॉइंट है, टी पॉइंट का मतलब यही है नोज़ है, माउथ है और आइज़ है, इन एरियाज़ को, आइज़ को, नोज़ को, माउथ को बिना हाथ धोए टच नहीं करना है। ये चीज़ हमको ध्यान में रखनी है। हमें रेस्पिरेटरी हाइजीन को मेंटेन करना है।
रेस्पिरेटरी हाइजीन को मेंटेन करना है। बाय चांस अगर आपको खांसी आ रही है तो आप खांसी है उसको आप अपना अधिकार समझते हुए सबके सामने नहीं खांसें। अगर आपको खांसी आ रही है तो बोलते हैं कि हमको काफ आ रहा है तो हम अपनी स्लीव्स में खांसी कफ आउट कर सकते हैं। तो डायरेक्ट खांसने से अच्छा है कि आप स्लीव के अंदर कफ आउट करें, जिससे जो ड्रॉपलेट्स है वो कम स्प्रेड होंगी। तो ये भी आपका सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो आपको ध्यान में रखना है। आपको मास्क पहनना चाहिए, आपको नाक, मुंह या इन एरियाज़ को बार बार कहीं टच नहीं करना चाहिए, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी चाहिए। आपने देखा था कि दो गज दूरी मास्क है ज़रूरी वाला स्लोगन बहुत ज़्यादा चला था कि मास्क भी पहने, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है। एटलीस्ट दो के बीच में छः फीट का दूरी इसलिए होना चाहिए क्योंकि हमने देखा था कि जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन है वो ड्रॉपलेट है और ड्रॉपलेट न्यूक्लियाई भी है, मतलब एरोसोल भी है, लेकिन जो ज़्यादातर हमने इवेंट देखी जिसके अंदर जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन हमको मिलता है वो ड्रॉपलेट ही होता है, ड्रॉपलेट न्यूक्लियाई से ज़्यादा। इसलिए अगर आप डिस्टेंस एरिया पे खड़े हैं, सोशल डिस्टेंसिंग को अगर हम मेंटेन करते हैं एटलीस्ट दो गज दूरी, एटलीस्ट छः फीट की दूरी, तो आप देखेंगे कि साहब जो ट्रांसमिशन चैनल है वो कहीं ना कहीं ब्रेक हो सकता है। तो सोशल डिस्टेंसिंग के बारे में हम बताते हैं। Quarantines, travel restriction, closing school day, work place, theatre, shopping, ये सब चीज़ें हुआ था जो हमने देखा था साहब पेशेंट के अंदर। पहले सोशल डिस्टेंसिंग का बात हुआ, जैसे आपने देखा था कि जनता कर्फ्यू लगा था सुबह सुबह छः बजे से लगा के रात का आठ नौ बजे तक, चौदह घंटे का जो जनता कर्फ्यू लगा, उसके बाद भाई नौ बजे के बाद पूरे लोग रोड पे आ गए, बैंड बाजे, फूल बरसाने लगे। तो पूरे दिन का काम उन्होंने कुछ मिनटों में वापस ओवरलैप कर दिया। इतनी भीड़ इकट्ठी हो गई कि जितना तो जनता कर्फ्यू से फ़ायदा नहीं हुआ उससे ज़्यादा बाद में नुकसान कर दिया। तब जाके लॉकडाउन वाली प्रक्रिया, क्योंकि यहाँ लट से ही लोग समझते हैं, तो लॉकडाउन को इस्टाब्लिश किया था। लॉकडाउन एक प्रकार का ज़बरदस्ती पैटर्न है जहाँ पे आप डिस्टेंसिंग को मेंटेन करवाते हैं। तो ठीक है साहब, सोशल डिस्टेंसिंग के बारे में ध्यान रखना है। ये टी जोन बोलते हैं इसको बच्चों, इसको बार बार टच नहीं करना है क्योंकि इससे पोर्टल ऑफ एंट्रीज हो सकता है ऑर्गेनिज्म का, जो हम जानते हैं। बाकी प्रिवेंशन के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो प्रिवेंशन के लिए साहब जो भी पब्लिक हेल्थ गाइडलाइंस है, जो भी गाइडलाइन है जो रिवील्ड होती है साहब ministry of health and family welfare से, उस गाइडलाइन को जो है वह फॉलो करना है। चाहे वह गाइडलाइन आई सोशल डिस्टेंसिंग की हो, चाहे वह गाइडलाइन हो वह ट्रैवल की हो, ट्रैवल की गाइडलाइन है तो ट्रैवल की गाइडलाइन फॉलो करें, सोशल डिस्टेंसिंग की है तो सोशल डिस्टेंसिंग की फॉलो करें। इसी प्रकार हम देखते हैं कि साहब क्वारंटाइन, क्वारंटाइन जो है तो उस क्वारंटाइन के बारे में आइसोलेशन की जो गाइडलाइन है उनको फॉलो करें।
जो भी गाइडलाइन रेंडर है, चाहे वो सोशल डिस्टेंसिंग की हो, ट्रैवल की गाइडलाइन हो, क्वारंटाइन की हो, आइसोलेशन की हो, लॉकडाउन की हो, लॉकडाउन की जो गाइडलाइन है उसको फॉलो करना चाहिए। वैक्सीनेशन की गाइडलाइन है, हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करके रखिए, उन गाइडलाइन को हमको फॉलो करना है। मास्क पहनना है साहब, मास्क की बात हमने ऑलरेडी यहाँ मेंशन करी है, social distancing, respiratory hygiene, mask पहनना है जहाँ पे आप एन नाइन्टी फाइव मास्क को यूज़ करते हैं। सर्जिकल मास्क से प्रोटेक्शन कम होता है, नहीं है तो यूज़ करिए, बाकी हमको ये करना है। बाकी whatever guideline is rendered by public health, public ministry of health and family welfare, उसको हमको फॉलो करना है। जैसे सोशल डिस्टेंसिंग है, ट्रेवल का गाइडलाइन है, क्वारंटाइन की बात है, आइसोलेशन की बात है, लॉकडाउन जो आपने देखा है जहाँ पे काफ़ी कुछ आपने सीखा भी है, बहुत परेशान भी हो गए थे, वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन ड्राइव जो है उसका बारे में आपको फॉलो करना है। आरोग्य सेतु ऐप है, उसको आपको डाउनलोड करके रखना है। तो ये चीज़ें हम करते हैं गाइडलाइन के पर्सपेक्टिव से इस इंडिविजुअल के अंदर। क्वारंटाइन और आइसोलेशन में डिफरेंस क्या है, ये बहुत बार बच्चों के डाउट्स होते हैं, तो यहाँ पे आप जानते हैं लॉकडाउन तो आप जानते ही हैं, आइसोलेशन क्या है, क्वारंटाइन क्या है। आइसोलेशन का मतलब है कि साहब अगर कोई व्यक्ति पॉजिटिव है, कोई इंडिविजुअल क्या है बच्चों, पॉजिटिव, तो वह पॉजिटिव व्यक्ति जैसे ही पॉजिटिव हुआ उसके बाद वह व्यक्ति आइसोलेट हो जाता है, पृथक हो जाता है दूसरों व्यक्ति से। उसको हम पृथक कर देते हैं दूसरे व्यक्ति से, क्योंकि वो ऑलरेडी क्या है, पॉजिटिव है। तो उसको हम पृथक करते हैं लगभग दस दिन तक। तो ये दस दिन या कोविड रिपोर्ट नेगेटिव आए तब तक, तो उसको हम बोलते हैं आइसोलेशन। तो आइसोलेशन अप्लाई होता है उस व्यक्ति पे जो कि कोविड पॉजिटिव है। जैसे मानो कि ये व्यक्ति कोविड पॉजिटिव है, तो कोविड पॉजिटिव होते ही वह व्यक्ति क्या होता है, आइसोलेट हो जाता है दूसरे व्यक्ति से। कब तक? अगले दस दिन तक। क्योंकि हम ऐसा बोलते हैं कि साहब इंक्यूबेशन पीरियड है वह एक से चौदह दिन है, मे बी पेशेंट के अंदर चार पाँच दिन बाद जांच कराई होगी तो अगले दस दिन मतलब पंद्रह से बीस दिन, इसका मतलब आप उसको अगले दस दिन तक आइसोलेट करके रखेंगे तो वह ट्रांसमिशन भी नहीं करेगा और कहीं ना कहीं कम्युनिटी उससे सेफ होगा। और मीनवाइल अगर उसका रिपोर्ट नेगेटिव आ जाता है तो वो भी एक अच्छी बात है। तो मिनिमम दस दिन तक हम ऐसा करते हैं। तो फिर प्रश्न आता है क्वारंटाइन किसको करते हैं? सब क्वारंटाइन का मतलब ये है कि कोई इंडिविजुअल है, वह उस एरिया से आया है, उस रीजन से आया है, उस, उस व्यक्ति के साथ रहा है, उस इंडिविजुअल के साथ रहा है जो कि कोविड पॉजिटिव था, और उसको मालूम पड़ा कि साहब इस एरिया में इतने केसेस आए, या ये इस रीज़न से आया है, या इसके साथी था जो कोविड पॉजिटिव था, तो उस सस्पेक्ट पर्सन को, उस पर्सन को आप क्या करते हैं बॉस, आइसोलेट करते हैं। तो उसको बोलते हैं साहब क्वारंटाइन। उसको बोलते हैं कि साहब आप चौदह दिन तक अपने आप को दूर करके रखें दूसरों से। तो उसको सेपरेट करते हैं अगले चौदह दिन तक खुद के घर में कहीं पे भी, कहीं भी फैसिलिटी बनाई थी। जैसे पहले तो हम फैसिलिटी बनाए थे कि इनको क्वारंटाइन करने के लिए स्कूल है, धर्मशाला है, न जाने क्या क्या जगह पे, फिर बाद में तो घर पे, बाद में तो रोड पे ही करने लग गए। तो क्वारंटाइन जो है वह उसका मतलब यही है कि जैसे आपको लग रहा है कि ये इंडिविजुअल उस रीजन से आया है, जैसे चाइना से जो बच्चे आते थे जो पढ़ाई करने गए थे, तो उनको दिल्ली के अंदर जैसे ही एयरपोर्ट से रिसीव किया उनको होटल के अंदर क्वारंटाइन कर दिया जाता था अगले चौदह दिन तक। फिर इन्होंने ये भी मैंडेटरी कर दिया था कि इनके अंदर सैंपल टेस्टिंग होगा, वह भी नेगेटिव आना चाहिए। मीनवाइल यूँ समझो कि अगर वो पॉजिटिव आ जाते तो क्या करते, तो उनको उस क्वारंटाइन के अंदर आइसोलेट कर देते, वह हो जाता बच्चों आइसोलेशन। तो जब तक वह सस्पिशियस हैं या मैनिफेस्टेशन नहीं आ रहे तो वो तो क्वारंटाइन है, लेकिन पॉजिटिव आने के बाद उनको अलग करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, आइसोलेशन बोलते हैं। तो ये सिंपल टर्म्स है। आइसोलेशन दस दिन का होता है, क्वारंटाइन चौदह दिन का होता है, क्वारंटाइन सब पे अप्लाई है, आइसोलेशन कोविड पॉजिटिव पे अप्लाई है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब चूंकि आप नर्सिंग ऑफिसर हैं और आप काम करेंगे हॉस्पिटल फैसिलिटीज़ के अंदर, जहाँ पे आपकी पोस्टिंग होगी, वार्ड के अंदर आप पोस्टेड हो सकते हैं बच्चों, आप पोस्टेड हो सकते हैं आईसीयू के अंदर। तो आप जब भी केयर करने जाते हैं तो आप गियर्ड होने चाहिए किससे, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट से। मतलब आप पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट को यूज़ करते हुए क्वालिटी ऑफ केयर को रेंडर करते हैं बिना किसी कॉम्प्रोमाइज़ के। तो पीपीई के क्या पार्ट होते हैं जिसे आप जानते हैं? तो पहली इंपॉर्टेंट बात यही है बच्चे की पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट जो होते हैं वह हमको स्वयं को, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट ये वह इक्विपमेंट है जो केयर डिलीवर को, जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर को प्रोटेक्ट करता है कि वह स्वयं डिजीज से कंटामिनेट ना हो। तो उस to prevent contamination of own, है ना, to prevent contamination और infection of self. Whatever equipment is used by individual is known as personal protective equipments. इसमें क्या आते हैं तो सब इसके अंदर अगर हम देखें तो आप देख सकते हैं शू कवर आते हैं, इसके अंदर कवरऑल आता है, आप देखेंगे साहब शू कवर होता है, कवरऑल होता है, आप देखेंगे मास्क होता है एन नाइन्टी फाइव, हम गोगल्स यूज़ करते हैं, हम हुड यूज़ कर सकते हैं, हुड गोगल यूज़ होता है। ये सब पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स हो सकते हैं। ग्लव्स, डेफिनेट सर ग्लव्स सबसे इंपॉर्टेंट है ग्लव्स। तो बच्चा ग्लव्स हो गया, गाउन हो गया, इसके अलावा गोगल्स हो गए, एन नाइन्टी फाइव मास्क हो गया, हुड हो गया, कवरऑल हो गया, शू कवर हो गए, ये सब पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स हैं। इनको पहन के अगर हम केयर डिलीवर करते हैं तो हमारा सेल्फ कंटामिनेशन और हमारे अंदर इन्फेक्शन होने की संभावना है वह क्या होएगी, कम हो जाएगी। तो इनका यूज़ आपको आना चाहिए। तो दो प्रोसेस होते हैं, इक्विपमेंट को पहनना है तो डोनिंग बोलते हैं, डोनिंग ऑफ पीपीई, और इक्विपमेंट को निकालना है तो उसको क्या बोलते हैं बच्चों, doffing of PPE, doffing of PPE. Donning का मतलब है वियर करना, किसको, इक्विपमेंट्स को, और इनको आप क्या करेंगे एक साथ वापस निकालना, उसको हम क्या बोलते हैं, डॉफिंग करना। तो डोनिंग और डॉफिंग के बारे में शॉर्ट में हम डिस्कस करते हैं। पहला इंपॉर्टेंट है कि डोनिंग जो है वह हमेशा डेजिग्नेटेड एरिया में परफॉर्म होना चाहिए। ये जो मैं बता रहा हूँ वह एम्स का गाइडलाइन के हिसाब से है, एम्स जो फॉलो कर रहा है वह कि जो डोनिंग है वह एक डेजिग्नेटेड एरिया में होना चाहिए। डोनिंग तब करने से पहले आप अच्छे से खा पी लें, वॉशरूम में जाएं और अच्छे से पानी पी लें, उसके बाद ही आप डोनिंग करें, क्योंकि डोनिंग करने के बाद आप वापस डोफिंग करोगे तो उसके अंदर बहुत, डोनिंग जब हम करते हैं, आपने पीपीई पहना होगा तो मालूम होगा कि बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होता है, डिहाइड्रेशन होता है। अगर आपको पेशाब करनी है तो आप वापस जा भी नहीं सकते हैं। अब आप वहाँ पे ये भी नहीं बोल सकते कि आपको भूख लगी है, तो कम से कम खाना है, अच्छे से पानी पीना है, वॉशरूम में जा लेना है, उसके बाद डेजिग्नेटेड एरिया पे आके हमें वियर करना है किसको, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स को। तो इसकी जो स्टेप्स है वह क्या है, तो पहला स्टेप ये है बच्चों की, सबसे पहला मैंने यहाँ स्टेप इसे मेंशन करी है, आप इसे देख सकते हैं कि जो पहली स्टेप है वह यही है कि हमें हैंड हाइजीन करना है। आप क्या करेंगे, अच्छे से हैंड वॉश करेंगे, आप हैंड हाइजीन करेंगे, आप इवन यहाँ पे सैनिटाइज़र यूज़ कर सकते हैं। और सबसे पहले हम वही छः और सात स्टेप को फॉलो करते हुए हमारे हैंड को अच्छे से हाइजीन करेंगे। तो पहला इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप आप जैसे ओटी ड्रेस होता है उनको वियर कर सकते हैं, पतले कपड़े ठीक रहते हैं, आप पैंट शर्ट के ऊपर पीपीई नहीं पहन सकते हैं। तो जैसे इमेजिन करो ओटी ड्रेस आपने वियर किया है, उसके बाद आईसीयू का यूनिफॉर्म आपने पहना है, जो भी है, आप उस डेजिग्नेटेड एरिया में गए, डेजिग्नेटेड एरिया में जाके हैंड वॉशिंग किया, छः से सात जो स्टेप्स हैं उनको हमने फॉलो किया। उसके बाद आपको पहनना है first pair of gloves. Gloves पहनने का टेक्निक आपको मालूम है कैसे पहनते हैं, तो आपको फर्स्ट पेयर ऑफ ग्लव्स उसके बाद पहनना है। जैसे ही आप ग्लव्स पहनेंगे तो उसके बाद क्या करना है, हमें हमारा कवरऑल देखना है। जो आप यूज़ करेंगे गाउन जिसको हम कवरऑल बोलते हैं, उस कवरऑल को देखना है और उस कवरऑल को आपको पहनना है। इसके फ़ोटोज़ और वीडियोज़ अवेलेबल है, आप कहीं पे भी देख सकते हैं। तो कवरऑल कैसे पहनेंगे, तो पहले आपके जो पैर हैं वह पहले आप पहनेंगे उनको पैरों से, उसके बाद वह आपके चेस्ट और फिर आपके हाथों से पहना जाएगा और फिर इस कवरऑल को हम क्या करेंगे, वियर करेंगे। तो सबसे पहला स्टेप है हैंड हाइजीन। उसके बाद आपको क्या करना है, ग्लव्स पहनना है, वही सेम टेक्निक आपको यूज़ करनी है जो आपको मालूम है। उसके बाद कवरऑल को देखना है कि कहीं से फटा वटा तो नहीं है। अगर वह फटा हुआ नहीं है तो फिर उस कवरऑल को हम वियर करते हैं। पहले कवरऑल लेग्स लेग पहनाए जाते हैं, उसके बाद आपका लोअर अबडोमन होएगा, चेस्ट होएगा और अपर एक्सट्रीमिटीज़ होंगी। तो इस वे में हम पेशेंट को सॉरी हम जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है वह उसको ऐसे वियर करेगा। जैसे ये वियर करेगा उसके बाद कवरऑल पहनने के बाद वह क्या करेगा, शू कवर को पहनेगा। तो जो शू कवर जब आप पहनोगे तो शू कवर है वह आपके लेग के ऊपर जिसे आपने कवरऑल पहना है तो उसको ऐसे क्या कर देगा, कवर कर देगा। तो शू कवर उसके बाद हम क्या करेंगे, पहनाएंगे। शू कवर पहनने के बाद हमको जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है उसको एन नाइन्टी फाइव मास्क पहनना है। तो शू कवर पहन लिया, उसके बाद क्या किया जाएगा, एन नाइन्टी फाइव मास्क पहना जाएगा। एन नाइन्टी फाइव मास्क को कैसे ऐसे पकड़ना है, ऐसे प्लेस करना है। एक स्ट्रिप है वह अपर वाले अपने ईयर है उसके ऊपर और दूसरा जो स्ट्रिप है स्ट्रिप है वह इस ईयर के नीचे होना चाहिए। फिर अच्छे से ये टाइट होना चाहिए, वहाँ पे एयर लीक नहीं होनी चाहिए। आप खांसी खा के देख सकते हैं, आप श्वास अंदर खींच के देख सकते हैं, तो उससे आपको समझ में आ जाएगा कि एन नाइन्टी फाइव अच्छे से लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है। तो वियर करना है एन नाइन्टी फाइव को। एन नाइन्टी फाइव के साथ साथ आप क्या वियर करेंगे, हुड को। ठीक है साहब, हुड को हम वियर कर सकते हैं। हुड है, इसके अलावा फेस शील्ड है तो फेस शील्ड को आप लगा सकते हैं, आई गोगल को हम लगा सकते हैं। तो वियर करना है शू कवर को।
शू कवर के बाद N ninety five mask use कर सकते हैं। उसी समय आप आई गोगल्स है, अगर आप उनको यूज़ कर रहे हैं तो उनको लगा सकते हैं, फेस शील्ड लगा सकते हैं और हुड से उसको कवर कर सकते हैं। तो ये स्टेप्स आपको उसके बाद करनी है और ऐसा करके आप उस डेजिग्नेटेड एरिया से बाहर जाके अपनी केयर को रेंडर करते हैं। तो ये तो हो गया डोनिंग का प्रक्रिया कि कैसे पहनना है। पहनने से ज़्यादा महत्वपूर्ण है उन चीज़ों को कैसे आप निकालेंगे। Doffing is very very important. तो डोफिंग जो है वह भी एक पर्टिकुलर एरिया में होगा, डोनिंग अलग होगा तो डोफिंग का एरिया अलग होगा। डोफिंग वाले एरिया में जाके ही हमको डोफिंग करना है। हमें यहाँ ध्यान में रखना है कि हमारा जो पीपीई सूट है वह कहीं से सॉइल तो नहीं हो गया, अगर ऐसा है तो हमको उसका डिसइंफेक्शन करवाना चाहिए। डोफिंग रूम में दो चेयर होती हैं, एक डर्टी चेयर होती है और एक क्लीन चेयर होती है, क्योंकि पीपी को निकालने के लिए थोड़ी मुश्किलात होती है तो वहाँ चेयर हो सकती है, एक डर्टी और एक क्लीन। और जो भी पीपीई किट है जिसको हम डिस्कार्ड करेंगे उसके लिए भी गाइडलाइन अलग अलग हैं। आप देख सकते हैं कि इसमें रेड और ब्लू है, मैं जो बता रहा हूँ कोविड गाइडलाइन वो आगे आपको बता रहा हूँ। तो बेसिक बात है कि ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है और उसको प्रॉपर डिस्कार्ड करना है, ये चीज़ हम बता रहे हैं। जैसे इमेजिन करो कि आप केयर दे के आए, अभी आपको क्या करना है, तो सबसे पहले आप डोफिंग एरिया के अंदर जाएंगे, जहाँ पे एक ऑब्जर्वर होएगा, वो देखेगा कि आप अच्छे से डोफिंग कर रहे हैं या वो आपको इंस्ट्रक्ट भी कर सकता है। देखो इनिशियली इंस्ट्रक्ट कर रहे थे क्योंकि कोई स्टेप है वह गलत ना हो जाए। आजकल ऐसा नहीं है, आजकल इतनी ज़्यादा आपने केयर दे दी है कि आप ऑब्जर्वर को भी रिक्वायर नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी जो गाइडलाइन है उसके हिसाब से हम बोलते हैं कि वहाँ पे एक ऑब्जर्वर होना चाहिए, आपका कोई ऑब्जर्वर होना चाहिए जो देखेगा कि और आपको इंस्ट्रक्ट भी कर सकता है, देखेगा और इंस्ट्रक्ट भी कर सकता है कि आप स्टेप सही फॉलो कर रहे हैं या और कोई मदद है तो वो पहुंचा सकता है। तो ऑब्जर्वर स्वयं भी एक तरह से प्रोटेक्टेड इक्विपमेंट के साथ ही होगा। तो ठीक है साहब, ऑब्जर्वर देखेगा कि आपका पीपी कहीं से फटा कटा तो नहीं है, आप फिर वो आपको सलाह दे सकता है। पहला काम क्या करना है, डिसइनफेक्टेड जैसे ही आप आए तो सबसे पहले आपने दो ग्लव्स पहन रखे हैं, तो आप क्या करेंगे, डिसइनफेक्टेंट करेंगे किसको, आउटर ग्लव्स को। यहाँ पे अगर हम बोले तो हम दो ग्लव्स पहनते हैं। जैसे आपने यहाँ प्रिपरेशन की बात करी, हैंड हाइजीन, पहला ग्लव्स पहना, एग्जामिन कवरऑल किया, उसके बाद आपने वियर शूज़ करा, एन नाइन्टी फाइव मास्क पहना, ये पहना, फेशियल पहना, आई गोगल पहना। यहाँ पे चाहे तो आप स्टेप सेवन लिख सकते हैं। जैसे ये पहना आप उसके बाद एक और ग्लव्स को पहन सकते हैं जो सेकंड पेयर हो जाएगा साहब, सेकंड पेयर ऑफ ग्लव्स, और फिर आप अंदर गए। इसके बाद यहाँ पे क्या करना है, जैसे ही आप आए तो आप आने के बाद ऑब्जर्वर आपको इंस्ट्रक्ट कर रहा है, वो आपको देख रहा है। सबसे पहले आपको डिसइनफेक्ट करने हैं आपके आउटर ग्लव्स को, जो ग्लव्स आपने पहन रखे हैं उसको वही सेम आप डिसइनफेक्टेंट करेंगे सैनिटाइज़र और उनको यूज़ करके।
और डिसइंफेक्टेंट करने के बाद क्या करना है, आपको ग्लव्स नहीं निकालना है, आपको सबसे पहले निकालने हैं आपके शू कवर को, remove and discard shoe cover. अब आप शू कवर निकालेंगे तो खड़े खड़े निकालने में थोड़ा दिक्कत होएगा, तो आप डर्टी चेयर पे बैठ सकते हैं और डर्टी चेयर पे बैठ के शू कवर को पकड़ के आप निकालेंगे और उसको डेजिग्नेटेड एरिया में जहाँ पे आपका वेस्ट येलो या जहाँ पे हम आ, हमारे पास बायोमेडिकल हजार्ड को टैकल करने वाले बीन्स है उनके अंदर डिस्पोज ऑफ करेंगे। जैसे शू कवर निकाला, शू कवर निकालने के बाद क्या करेंगे तो फिर से आप अपने हाथों को फिर से डिसइंफेक्टेंट करेंगे और अब आप रिमूव करेंगे उन ग्लव्स को। तो याद रखना, जैसे ही आप अंदर आए तो आपको पूछा जाएगा कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो साहब सबसे पहले तो हम डिसइंफेक्टेंट करेंगे हमारे हैंड्स को। सबसे पहले हम किसको निकालेंगे, तो हम निकालेंगे हमारे शू कवर को। शू कवर को निकालने के बाद फिर से आप उन ग्लव्स को डिसइंफेक्टेंट करेंगे सैनिटाइज़र को यूज़ करके, और फिर आप उन बाहर वाले पेयर ऑफ ग्लव्स को निकालेंगे। जैसे आप बाहर वाले पेयर ऑफ ग्लव्स को निकालते हैं तो आप आउटर सरफेस को ऐसा टच करके एक ग्लव्स को निकालें और जैसे वह एक ग्लव्स निकलता है तो उस ग्लव्स को दूसरे हाथ से पकड़ लें और फिर आपका ये जो हाथ होएगा उससे दूसरे ग्लव्स को इस वे में निकाले कि वो ग्लव्स उसके अंदर ही आ जाए। ऐसे हमको उन ग्लव्स को निकालना है। फिर आपका जो इनर ग्लव्स होगा, क्योंकि आउटर तो आपने निकाल दिया, तो फिर आपका जो इनर ग्लव्स होगा उस इनर ग्लव्स के ऊपर सैनिटाइज़र और इनका यूज़ करते हुए उसको हम डिसइंफेक्ट करेंगे। इनर ग्लव्स को डिसइंफेक्ट करने के बाद क्या करेंगे, तो अब आप रिमूव करेंगे फेस शील्ड को, गॉगल्स को और हुड को। जैसे हुड है तो आप हुड हटा सकते हैं, फेस शील्ड है तो फेस शील्ड को हटाएंगे और गॉगल्स है तो गॉगल्स को हटाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप होएगी फिर से, जैसे ही आपने इसको हटाया तो उसके बाद आप फिर से इसको क्या करेंगे, डिसइंफेक्टेंट करेंगे इनर ग्लव्स को। अब इनर ग्लव्स को डिसइंफेक्टेंट करने के बाद क्या करेंगे, तो फिर हम पेशेंट का जो हुड है और कवरऑल है उसको हम क्या करेंगे साहब, निकालेंगे। जैसे फेस शील्ड और गॉगल्स है वो बाहर होता है, जैसे आप देखते हो, आपने देखा होगा जब कवरऑल पहनते हैं, हुड्स पहनते हैं तो उसके ऊपर हम फेस शील्ड और आई गॉगल यूज़ करते हैं। जैसे आई गॉगल्स निकाल दिया, फेस शील्ड निकाल दिया, फिर से आपने ग्लव्स को डिसइंफेक्टेंट किया, उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हुड्स है उसको निकालेंगे। हुड्स को निकालने के बाद आप अपने गाउन को निकालेंगे, कवरऑल को निकालेंगे। तो कवरऑल को निकालेंगे तो कवरऑल को निकालेंगे तो आप इतना ध्यान में रखिएगा कि जब आप उसको निकालते हैं तो आप कोशिश करें कि आप उसके बाहरी आवरण को टच ना करें। तो मैं ऐसे बता रहा हूँ, जैसे मैं इसको निकाल रहा हूँ तो अंदर से ऐसा पक करिए ताकि वो अंदर से बाहर की तरफ निकले। तो बाहर का एरिया कंटामिनेटेड है तो वह एरिया आपके कांटेक्ट में ना आए।
उस वे में आपको क्या करना है साहब, इस कवरऑल को निकालना है। और कवरऑल को जो रैप करोगे वह अंदर से बाहर की तरफ ऐसा रैप करते हुए आप उसको निकाल देंगे। तो ऐसा करके हम उस कवरऑल को निकालेंगे और उस कवरऑल को निकालने के बाद उसको डिस्पोज ऑफ करेंगे। उसको डिस्पोज ऑफ करने के बाद फिर से आप ग्लव्स को डिसइंफेक्ट करेंगे और ग्लव्स को डिसइंफेक्ट करने के बाद आप उन इनर ग्लव्स को निकालेंगे, क्योंकि अब आपके बॉडी के ऊपर ऐसा कुछ बचा नहीं कपड़ों के अलावा, अब ओनली वो ग्लव्स बचे। तो अब आप उन ग्लव्स को क्या करेंगे, डिसइंफेक्ट करेंगे और डिसइंफेक्ट करने के बाद उन ग्लव्स को निकालेंगे। फिर से आप हैंड हाइजीन परफॉर्म करेंगे, नया ग्लव्स पहनेंगे और नया ग्लव्स पहनने के बाद आप एन नाइन्टी फाइव मास्क को निकालेंगे और एन नाइन्टी फाइव मास्क को निकालने के बाद आप जो ये ग्लव्स पहना था उस ग्लव्स को फिर से निकाल देंगे, फिर से आप हैंड हाइजीन परफॉर्म करेंगे। तो ये बेसिक बात है जो हमको ध्यान में रखनी है। ये बेसिक बात है जो हम करते हैं साहब, हम परफॉर्म करते हैं जब जब हम डॉफिंग करते हैं। तो डॉनिंग और डॉफिंग की स्टेप्स में बस ध्यान रखना है कि ऐसा कुछ किया जा सकता है डॉनिंग और डॉफिंग में। बहुत बार पूछता है कि ये जो बायोमेडिकल वेस्ट जो पीपीई का है उसका डिस्पोज ऑफ कहाँ होगा। देखो इसमें थोड़ा थोड़ा सा गाइडलाइन में फ़र्क है, लेकिन फिर भी एक गाइडलाइन हम बताते हैं जिसमें बता रखा है कि जो एन नाइन्टी फाइव मास्क है, जो कैप्स होती हैं, जो शू कवर होते हैं और जो गाउन होता है, उसको यूजुअली डिस्पोज ऑफ किया जाता है येलो बैग में, क्योंकि ये रिलेटिवली माना गया इन्फेक्शियस है। एन नाइन्टी फाइव है, कैप है, शू कवर है, गाउन है। दूसरा बात आता है सब प्लास्टिक मटेरियल, जैसे कि गोगल्स है, जैसे फेस शील्ड है, गोगल्स हो गया, फेस शील्ड हो गया, जैसे ग्लव्स हो गए, उनको हम डिस्पोज ऑफ करेंगे रेड के अंदर। और जो आपके वायरल ट्रांसपोर्टर होते हैं, जिसे हम देखते हैं viral trans transport media, viral transport media, जहाँ पे हम देखते हैं प्लास्टिक की वायल्स आती हैं, वैक्यूटेनर्स आते हैं, उनको भी हम रेड के अंदर डिस्पोज करते हैं।
तो ये थोड़ा बहुत वेरिएबल हो सकता है, लेकिन येलो के अंदर एन नाइन्टी फाइव मास्क है, कैप है, शू कवर है, गाउन है, उनको डिस्पोज ऑफ किया जाएगा। रेड के अंदर गोगल्स, प्लास्टिक के आइटम्स हैं, रबड़ के आइटम्स हैं, उनको रेड में डिस्पोज ऑफ किया जाएगा। और वायरल ट्रांसपोर्ट मीडिया जो है, नॉर्मली हम बोल सकते हैं साहब कि वायरल ट्रांसपोर्ट मीडिया वैक्यूटेनर है, प्लास्टिक की वायल्स हैं, उनको भी हम रेड के अंदर डिस्पोज करते हैं। तो ये डोनिंग था और डॉफिंग था जिसके बारे में कुछ बातें प्रिवेंशन के बारे में हमने देखा। बाकी बेसिक जो कोविड के बारे में आपको ध्यान होना चाहिए उन सभी चीज़ों का हमने अध्ययन किया है। और आप इस वीडियो को देखेंगे तो इस वीडियो के अंदर मैं फिर से आपको बता देना चाहता हूँ कि हमने क्या देखा। तो सबसे पहले हमने देखा था बच्चों की डायग्नोस्टिक इन्वेस्टिगेशन क्या होते हैं, जहाँ पे R T P C R, H R C T, inflammatory markers और इनके बारे में हमने बात करी। उसके बाद हमने देखा मैनेजमेंट क्या होता है। तो मैनेजमेंट में मैंने आपको बताया माइल्ड मॉडरेट सीवियर केसेस के अंदर क्या हो सकता है और कैसे इनको मैनेज करते हैं। इसके अलावा हमने देखा साहब पेशेंट के अंदर प्रिवेंशन के बारे में कुछ बातें देखी, फिर डॉनिंग और डॉफिंग के बारे में। और इसमें क्वेश्चन कहीं से भी कैसे भी आ सकता है, सीधा पूछ ले mode of transmission, incubation period, virus, कितने केसेस, क्या स्टैटिक्स हैं, है ना, सस्पेक्ट केस किसको बोलते हैं, कब प्रोबेबल बोलते हैं, कब कंफर्म बोलते हैं, ये सब क्वेश्चन ही है। गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट कौन सा है, एक्सरे के अंदर कैसी ओपेसिटी देखी जाती है, COVID-19 में क्या देखा जाता है, एचआरसीटी में पाए जाने वाले चेंजेस क्या हैं, एचआरसीटी के अंदर इसके अलावा आरटीपीसीआर क्या होता है, उसमें क्या देखते हैं, कंफर्मेशन कैसे होता है, नाट का फुल फॉर्म क्या है, नेज़ल स्पेसिमेन कैसे ऑब्टेन करते हैं, स्वैब कैसे ऑब्टेन करते हैं, नेजोफेरिंग्स का डिस्टेंस कितना होता है, लगभग आठ सेंटीमीटर, तो वहाँ तक तो जाना ही चाहिए, कैसे इसको कैरी करते हैं, रैपिड एंटीजन टेस्ट क्या है, सिटी रेशो क्या है, ठीक है साहब, थ्रेशोल्ड रेशो क्या है, वह किसको बताता है, कौन से सेरोलॉजिकल मार्कर हैं, इसके अलावा एचआरसीटी क्या है, क्या है कोविड स्कोर, क्या है कोरेड्स, कोविड स्कोर कैसे होता है, क्या चीज़ें हम देखते हैं तो क्या समझते हैं, ये कौन सी सीवियरिटी को बताता है। तो ये चीज़ें हमने देखी हैं और ये छोटे मोटे क्वेश्चन हो सकते हैं, कोरेड ऐसा है तो क्या है। रैपिड एंटीजन टेस्ट के बारे में देखा कि आप इसको कैसे परफॉर्म कर सकते हैं, तो इसके बारे में भी बेसिक इन्फॉर्मेशन हमने यहाँ पे देखा। हमने देखा साहब अलग अलग मार्कर्स को जो इन्फ्लामेशन को बताता है, हमने देखा माइल्ड मॉडरेट केसेस को कैसे एड्रेस किया जाता है, कौन सी दवाइयाँ यूजुअली दी जाती हैं, उनके बारे में देखा। दवाइयों में मैं फिर बोल देता हूँ कि मैंने वही दवाइयाँ मेंशन करी हैं जो रिसेंट गाइडलाइन के अंदर है। पहले हम हाइड्रोक्लोरिक्विन भी देते थे, एजिथ्रोमाइसिन दिया जाता था, हाइड्रोक्लोरोक्विन दिया जाता था, जिंक दिया जाता था, विटामिन डी, विटामिन सी, लोगों ने तो डी और सी के पौधे तक लगा दिए थे, हम ये सब देते थे, है ना। उसके बाद हमने थोड़ा गाइडलाइन में चेंज किया, आपने देखा कि साहब स्टीरॉइड्स का रोल कहाँ होता है, एंटीवायरल का रोल कहाँ पे होता है, इम्यूनोमॉड्यूलेटर का रोल कहाँ होता है। तो फिर हम थोड़ा थॉटफुल और सेलेक्टिव हुए। तो इनिशियली हम हम ग्लोबल ट्रीटमेंट थेरेपी पे चल रहे थे, देयर आफ्टर हम थोड़े बहुत स्पेसिफिक हुए क्योंकि हमने वायरस को पहले से बेहतर समझा। प्रिवेंशन बड़ा इंपॉर्टेंट है, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर क्या है, हैंड वॉशिंग क्या है, रेस्पिरेटरी हाइजीन क्या है, सोशल डिस्टेंसिंग क्या है, आइसोलेशन क्या है, क्वारंटाइन क्या है, लॉकडाउन क्या है, टी क्या है, कॉम्प्लिकेशन कौन सी है, ये सब बातें हमने देखा। और हमने देखा डोनिंग और डॉफिंग कैसे किया जाता है और उन आइटम को कहाँ पे डिस्पोज किया जाता है। तो किसी भी एरिया के अंदर क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन था कोविड के बारे में। और इसके पहले जैसे मैं आपको बता देता हूँ कि इसी का एक पहला वीडियो बना हुआ है जहाँ पे हमने देखा था कोविड का इंट्रोडक्टरी क्लास। तो थैंक यू वेरी मच जो आप इतना समय देते हैं समझने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।